इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं क्लास नाइन्थ के हिस्ट्री के चैप्टर नंबर वन को, जिसका नाम है french revolution यानी फ्रांसीसी क्रांति। और इस चैप्टर में हमको पढ़ना है फ्रांस के french revolution के बारे में कि उसमें क्या हुआ था। और इसके साथ ही हम सबसे पहले पढ़ेंगे french revolution के बैकग्राउंड को कि आखिर ऐसे क्या इवेंट थे जिनके कारण फ्रांस में ऐसा revolution हुआ। इसके बाद हम देखेंगे फ्रांस के revolution में हुआ क्या था। इसके बाद फ्रांस के revolution के बाद क्या स्थिति बनी, इस चीज़ को भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो देखिए, french revolution को अगर मोटा मोटी देखें तो ये हुआ था आपको 14 जुलाई 1789 को। तो 14 जुलाई 1789 को ऐसा नहीं कि french revolution शुरू हुआ उसी दिन कंप्लीट हो गया, खत्म हो गया, लेकिन जो सबसे मेन इवेंट हुआ था, सबसे शुरुआती जो इवेंट हुआ था वो हुआ था 14 जुलाई 1789 को। तो इस दिन हुआ क्या था इसको हम शॉर्ट में देख लेते हैं। तो देखिए, इस दिन ऐसा हुआ था कि जो राजा था उसने अपने ट्रूप से कहा कि तुमको शहर में आना है, यानी सैनिकों को शहर में घुसने का आदेश दे दिया। तो इसके बाद जो लोग थे उनके बीच में ये अफवाह फैल गई कि जो राजा है वो चाहता है कि लोगों के ऊपर गोलियाँ चलाई जाए, लोगों को मरवाया जाए। इस वजह से लोग जो थे वो काफी गुस्सा हो गए, काफी उनके मन में आक्रोश आ गया और करीब सात हजार लोग जो थे वो जमा हो गए टाउन हॉल के पास। और वो एक उन्होंने डिसीजन लिया कि हम एक मिलिशिया का निर्माण करेंगे। यानी मिलिशिया क्या होता है? मिलिशिया का मतलब होता है कि जो लोग आपस में मिलकर एक छोटी आर्मी का निर्माण करते हैं, यानी अनऑफिशियल आर्मी, अनफॉर्मल आर्मी, तो उसी को हम मिलिशिया कहते हैं। और इसके बाद मिलिशिया निर्माण करने के डिसीजन के बाद उन्होंने तय किया कि अब हमें हथियार चाहिए। इसके बाद वो जाने लगे जितने भी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स थे उसके अंदर, ताकि वो कुछ हथियार जमा कर सके। तो इसके बाद वो कई सारे गवर्नमेंट बिल्डिंग्स में गए, वहाँ पर उन्होंने बहुत सारे गवर्नमेंट बिल्डिंग्स तोड़ दिए, वो वहाँ से हथियार चुरा लिए जहाँ भी मिला। और इसके बाद अंत में वो गए एक फोर्ट पर, जो कि एक प्रिजन भी था, बैस्टील, वहाँ पर गए। वहाँ पर जाकर उन्होंने कमांडर की हत्या कर दी और इसके साथ ही वहाँ पर जितने भी कैदी थे उनको छुड़ा दिया। लेकिन वहाँ पर सिर्फ सात कैदी थे, ज्यादा कैदी मौजूद नहीं थे। तो उसके बाद ये जो इवेंट हुआ ये काफी बड़ा इवेंट हुआ फ्रांस की revolution में, फ्रांस के revolution की शुरुआत में, क्योंकि इस इवेंट के होने के बाद जो फ्रांस था उसमें चाहे वो पेरिस हो, चाहे वो कंट्री साइड हो, देहाती इलाके हो, सभी जगहों पर बहुत बड़ी संख्या में राइट हुए, दंगे हुए, सरकार के जो सैनिक थे और लोगों के बीच में काफी लड़ाइयां हुई, बहुत तरीके के इवेंट हुए इस इवेंट होने के बाद। तो देखिए, फोर्ट जो था ये बैस्टिल फोर्ट, इसको गिराने का एक और रीजन ये था कि ये एक तरीके से राजा के पावर को दर्शाता था। अब इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये हुआ कि आप अगर कोई क्राइम क्राइम करते हैं या कुछ करते हैं तो आपको इसी जेल में लाकर डाल दिया जाएगा, यहाँ पर आपको प्रताड़ित किया जाएगा। इसलिए लोग जो थे वो इससे काफी ज्यादा हेट करते थे, इसको बिल्कुल भी पसंद नहीं किया करते थे। तो देखिए, ये तो हुआ आपका मेन इवेंट कि 14 जुलाई 1789 को हुआ क्या था। और इसका रीजन देखिए, यहाँ पर लोग जो थे वो काफी परेशान थे हाई प्राइसेस की वजह से। इस वजह से लोग, लोगों के मन में एंगर था, इसलिए वो सरकार के खिलाफ काफी गुस्सा थे। तो ये पूरा हो गया आपका इवेंट कि क्या हुआ था 14 जुलाई 1789 को। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि फ्रांस का जो बैकग्राउंड था वहाँ पर क्या हो रहा था, यानी आज इस इवेंट से पहले फ्रांस में क्या हो रहा था, इस चीज को हमको समझ लेना चाहिए ताकि हम फ्रांस का जो revolution था उसको अच्छी तरीके से समझने पाए। तो सबसे पहले यहाँ पर हमको समझना होगा फ्रेंच सोसाइटी को कि ये जो इवेंट हुआ फ्रांस का revolution 14 जुलाई 1789, उसके पहले फ्रांस में कैसा सोसाइटी हुआ करता था। तो इसके लिए स, आसा, इसको समझना बहुत ही आसान है। जो, जो फ्रांस था उसमें तीन पार्ट्स में सोसाइटी डिवाइडेड थी, फर्स्ट स्टेट, सेकंड स्टेट और थर्ड स्टेट। ये तीन पार्ट्स थे। जो फर्स्ट स्टेट था उसमें आता था क्लर्गी, सेकंड स्टेट में नोबिलिटी और थर्ड स्टेट में बाकी जितने लोग बच जाते हैं वो सभी थर्ड स्टेट में आते थे। तो देखिए क्लर्गी का मतलब हो गया वैसे लोग जो कि चर्च के कामों में इन्वॉल्व हैं या फिर जो चर्च में काम करते हैं, चाहे पादरी हो गया या फिर किसी और तरीके के लोग। सेकेंड स्टेट हो गया नोबिलिटी, यानी हाई क्लास हाई सोसाइटी के जो लोग हो गए वो आ गए सेकेंड स्टेट में। इसके बाद थर्ड स्टेट में जितने भी लोग बच जाते हैं, चाहे वो पेजेंट हो, चाहे आर्टिसन हो, चाहे वो लेबरर हो या फिर बिजनेसमैन हो, मर्चेंट हो, सभी लोग जो हैं वो थर्ड स्टेट में आते थे। तो लेकिन यहाँ पर बात सवाल उठता है या फिर बात आता है कि इससे प्रॉब्लम क्या है कि अगर तीन स्टेट बनाए गए हैं इससे लोगों को प्रॉब्लम क्या है। तो देखिए प्रॉब्लम इस बात से थी कि ये जो तीनों स्टेट थे, फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टेट, इसमें जो पहले दो स्टेट थे, फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट, इनको टैक्स नहीं देना होता था। ये बिल्कुल भी टैक्स नहीं देते थे, केवल जो थर्ड स्टेट था वो टैक्स देता था, ये थर्ड स्टेट टैक्स देता था। इसके बाद एक और चीज कि ये जो थर्ड स्टेट था ये पूरे कंट्री का 90% पॉपुलेशन था और ये जो फर्स्ट और सेकंड स्टेट थे ये सिर्फ 10% पॉपुलेशन था। तो यहाँ तक तो ठीक है कि इससे क्या प्रॉब्लम है। तो देखिए इससे प्रॉब्लम ये जनरेट होती है कि ये जो दोनों स्टेट थे, फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट, पॉपुलेशन में तो थे ये सिर्फ 10%, लेकिन इनके पास पूरे देश का 60% लैंड था, यानी कि 10% लोग 60% लैंड को होल्ड करते हैं और वहीं जो 90% लोग हैं वो 40% लैंड को होल्ड करते हैं। और ये 60% लैंड होल्ड करने के साथ ही किसी भी तरीके का टैक्स नहीं देते हैं, कोई भी टैक्स नहीं देते हैं। लेकिन इसके साथ एक और चीज है कि ये जो दोनों स्टेट थे, फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट, ये टैक्स नहीं देते थे बल्कि थर्ड स्टेट से टैक्स लेते थे। तो इस वजह से जो थर्ड स्टेट के लोग थे वो काफी गुस्से में थे, काफी उनके अंदर आक्रोश था इन दोनों स्टेट को लेकर। जैसे कि आपका फर्स्ट स्टेट हो गया, वो कलेक्ट करता था तीर्थ, यानी ये एक तरीके का टैक्स होता था जो कि चर्च द्वारा चर्च द्वारा कलेक्ट किया जाता था। और ये होता था पूरा जितना प्रोडक्शन है आपका, अगर आप थर्ड स्टेट में है तो आपका जितनी सैलरी है या फिर प्रोडक्शन है उसका वन बटा टेंथ यानी टेन परसेंट। इसके अलावा देखिए जो लोग थे थर्ड स्टेट के, उनको सरकार को भी टैक्स टैक्स देना पड़ता था जिसको टैल कहा जाता था। इसके अलावा जो सेकेंड स्टेट था नोबिलिटी, ये थर्ड स्टेट के लोगों से टैक्स कलेक्ट किया करता था जिसको फ्यूडल ड्यूज हम कह सकते हैं या फिर सामंती कर हम कहते हैं। तो ये जो थर्ड स्टेट था ये इन दोनों को टैक्स भी देता था, सरकार को भी टैक्स देता था। इसके अलावा थर्ड स्टेट के जो लोग थे, जैसे कि आपके मजदूर हो गए या फिर किसान हो गए, आर्टिसन हो गए, इनको अपने जो रूलर थे, रूलर वर्ड गलत होगा, या फिर जो मालिक हम कह सकते हैं कि जो सेकेंड स्टेट के लोग थे, नोबिलिटी के लोग, जिनके अंदर में ये लोग काम किया करते थे, जैसे किसान अगर कोई नोबिलिटी की जमीन पर खेती कर रहा है तो उसको अपने मालिक के घर में जाकर वहां पर काम करना होगा, सफाई का काम करना होगा, दूसरे काम करना होगा, मालिक बोलेगा तुम मेरे गाय को साफ करो तो उसको साफ करना होगा। इस तरीके के और भी काम थर्ड स्टेट द्वारा लिए जाते थे सेकेंड स्टेट से या फिर फर्स्ट स्टेट से। तो इस तरीके से जो थर्ड स्टेट के लोग थे उनको काफी ज्यादा प्रताड़ित किया जाता था, परेशान किया जाता था, वो काफी ज्यादा एकदम बहुत परेशान थे फर्स्ट और सेकेंड स्टेट से। तो देखिए यहां तक तो ठीक था। अब यहां सवाल उठता है कि ये जो पूरा सिचुएशन था ये तो ऐसा नहीं था कि आपका 1789 में आया था या फिर एक दो साल पहले आया था, ये सैकड़ों सालों से चल रहा था। तो फिर अचानक ऐसा क्या हो गया कि 1789 में ऐसा रिवोल्ट हो गया, ऐसा पूरा फ्रांस का रिवॉल्यूशन हो गया। तो उसके लिए हमको आगे ये सभी चीजें यहां पर समझनी होंगी, तब हम अच्छी तरीके से समझने पाएंगे कि इस पूरे सिस्टम में अचानक ऐसा क्या गड़बड़ हो गया कि पूरा एक बड़ा, बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन क्रिएट हो गया। तो इसमें सबसे पहले हम सरकार का सिचुएशन देखते हैं कि देखते हैं कि आखिर सरकार में ऐसा क्या प्रॉब्लम था। तो देखिए सरकार जो थी उसमें राजा सबसे पावरफुल था। तो राजा लुइस सिक्सटीन था, वो बना था 1774 में राजा, जब वो 20 साल का था। जब वो राजा बना तो उसको पता चला कि उसका जो पूरा ट्रेजरी है, सरकार का जो ट्रेजरी है, सरकार का जो खजाना है वो बिल्कुल खाली है, एकदम एम्प्टी है, उसमें कोई भी पैसा नहीं है, बल्कि सरकार के ऊपर बहुत ही ज्यादा कर्ज है और उस कर्ज को चुकाना है, इसलिए उसको काफी परेशानी हो रही थी। इसके अलावा जो सरकार थी उसको अपना जो महल था उसको भी शानो शौकत भी बनाकर रखना था, इसके साथ आर्मी को भी पैसे देने थे, जो गवर्नमेंट ऑफिशियल थे उनको भी सैलरी देना था। इसके अलावा जो फ्रांस ने कर्ज लेकर रखा था उस कर्ज के ऊपर इंटरेस्ट भी देना था। तो ये भी चीज काफी फ्रांस की सरकार के लिए या फिर फ्रांस के राजा के लिए काफी परेशानी वाली थी। तो इस वजह से फ्रांस का जो पूरा बजट था वो काफी गड़बड़ हो चुका था, क्योंकि फ्रांस जो था उसका बहुत बड़ा हिस्सा, उसके बजट का बहुत बड़ा हिस्सा जा रहा था इंटरेस्ट देने में, यानी जो उसने कर्ज ले रखे थे उसको उसके इंटरेस्ट देने में। और इसके साथ ही ये पूरा जो आर्मी को मेंटेन करना या फिर महल मेंटेन करना, इन सभी चीज़ों को मेंटेन करना काफ़ी टफ हो चुका था, वो काफ़ी पॉसिबल नहीं था, बजट काफ़ी गड़बड़ हो चुका था। तो इस वजह से जो फ्रांस के राजा थे, फ्रांस के राजा लुइस सिक्सटीन, उन्होंने डिसीजन लिया कि हम कुछ नहीं करते, हम जाकर टैक्स बढ़ा देते हैं, लोगों से ज़्यादा टैक्स कलेक्ट करेंगे और उससे हमारा जो बजट है वो पूरा ठीक हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान देनी चाहिए कि ये जो पूरा बजट गड़बड़ हुआ था या फिर ये जो पूरा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ था, ये कुछ ऐसा प्रॉब्लम नहीं था कि जो कि फ्रांस के अंदर हुआ था। जो फ्रांस था वो बाहर के मैटर्स में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गया था, इस वजह से फ्रांस पर इतना ज़्यादा कर्ज हो गया या फिर फ्रांस की जो ट्रेजरी थी वो एम्प्टी हो गई। जैसे अमेरिका अपनी आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था ब्रिटेन के खिलाफ, तो उसमें फ्रांस ने काफ़ी मदद किया था, या फिर इंडिया में जो वार चल रहा था ब्रिटिश के साथ या फिर और भी जगहों पर जो वार चल रहे थे, उसकी वजह से जो फ्रांस की सरकार थी उसके काफ़ी ज़्यादा पैसे खर्च हो गए थे, कर्ज में वो चली गई थी। इस वजह से ये पूरा सिचुएशन क्रिएट हुआ था। यानी ये सिर्फ और सिर्फ राजा की गलती थी, लुइस सिक्सटीन के पहले जो राजा थे या फिर और भी जो राजा थे उनकी गलती से ये पूरा सिचुएशन क्रिएट हुआ था। ये तो हमने पहला पॉइंट देख लिया कि जो फ्रांस की सरकार थी उसका सिचुएशन काफी खराब था, उसको टैक्स बढ़ाना काफी मजबूरी थी। इसके बाद इस इवेंट को होने के साथ-साथ जो फ्रांस की जनता थी, जो थर्ड स्टेट के लोग थे, उनके साथ भी कई सारे इवेंट्स हो रहे थे। जैसे कि हम अगर सिचुएशन को देखें, फ्रांस के जो थर्ड स्टेट है उस समय की सिचुएशन या फिर फ्रांस का ओवरऑल सिचुएशन देखें, तो फ्रांस का पॉपुलेशन काफी ज्यादा हाई हो चुका था। 1715 से लेकर 1789 या फिर 1774 उसी लगभग के बीच में जो फ्रांस का पॉपुलेशन था वो 2 करोड़ 30 लाख से बढ़कर 2 करोड़ 80 लाख हो चुका था। यानी जो जनता थी उसकी संख्या तो बहुत ज्यादा बढ़ गई और पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से जो डिमांड था सामान का, चाहे वो फूड का हो या फिर दूसरे सामानों का डिमांड हो, वो तो बहुत ज्यादा बढ़ गया। लेकिन उस दौरान जो प्रोडक्शन था खाने की चीजों का और भी चीजों का, वो प्रोडक्शन नहीं बढ़ा। तो इस वजह से डिमांड बढ़ने के साथ और प्रोडक्शन नहीं बढ़ने की वजह से जो प्राइसेस थे वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए। यानी जो सामान पहले दस रुपए का मिलता था वो अब पंद्रह, बीस, तीस इस तरीके से बहुत ज़्यादा महँगा मिलने लगा। और इसके साथ ही एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए कि जो सैलरीज थी लोगों की वो बिल्कुल भी नहीं बढ़ी, क्योंकि देखिए जो लोग थे जो कि थर्ड क्लास के लोग थे, चाहे वो पेजेंट हो, लेबर हो, आर्टिसन हो या फिर बिजनेस जो कहीं भी काम करता है, सेकेंड स्टेट के पास काम करता है या कहीं भी काम करता है, उसकी सैलरीज को नहीं बढ़ाया गया था। जो उसके मालिक थे जहाँ पर वो काम करता था उनके मालिकों द्वारा सैलरीज को तय किया जाता था और सैलरीज को नहीं बढ़ाया गया था बिल्कुल भी। और इस वजह से जो थर्ड स्टेट के लोग थे उनके घरों का बजट बहुत ही ज़्यादा गड़बड़ हो चुका था और उनको कोई भी सामान खरीदने में बहुत ही ज़्यादा तकलीफें हो रही थी।
और इस वजह से जो सभी लोग थे, जो थर्ड स्टेट के लोग थे, जो इस तरीके के काम किया करते थे, सैलरीज के ऊपर जो लोग काम किया करते थे, उनके मन में काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ चुका था या फिर गुस्सा भर चुका था सरकार के खिलाफ, अपने मालिकों के खिलाफ, इस पूरे सिस्टम के खिलाफ। इसके साथ ही देखिए, जो फ्रांस था उस समय का, उसमें हर एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल पर सूखा आ जाता था या फिर ओले पड़ जाते थे। इस वजह से पूरी फसल बर्बाद हो जाती थी, सब कुछ खत्म हो जाता था। और उस कंडीशन में जो प्राइसेस होती थी सामान की या फिर जो खाने की सामान की जो प्राइसेस होती थी, वो इतना ज़्यादा हाई हो जाती थी कि जो एक आम नागरिक है, जैसे किसान हो गया, लेबरर हो गया, वो खाने की ज़रूरत को भी नहीं पूरा कर सकता था, वो अपने घर को भी नहीं चला सकता था। इस वजह से ये जो पूरा सिचुएशन था ये बहुत ही ज़्यादा खराब हो जाता था और वहां पर एक तरीके का सबसिस्टेंस क्राइसिस क्रिएट हो जाता था, यानी जिंदा रह पाएंगे या फिर नहीं, इस तरीके की नौबत आ जाती थी लोगों के बीच में। तो ये तो दूसरा पॉइंट हो गया कि हमने देखा कि क्या हुआ फ्रांस में, फ्रांस की जनता के साथ क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो रहे थे। लेकिन देखिए यहां पर एक और चीज है, इसके बाद अगर हम देखें कि ये तो देखिए ऐसा नहीं कि यहां पर भी हमने देखा कि ये चीज ऐसा नहीं था कि 1789 में कुछ हुआ था, 1789 के पहले भी ये चीजें हो रही थी। और यहाँ पर जैसे लिखा गया कि हर दो चार साल पांच साल पर सूखा पड़ जाता था या फिर ओले पड़ जाते थे, इस वजह से फसल खराब हो जाती थी। तो फिर इसके आगे क्या हुआ, इसके बाद भी कई चीजें हुई जिसने ऐसा सिचुएशन लाने में हेल्प किया या फिर उसका योगदान था। तो उसमें देखिए यहां पर हमको ध्यान रखना चाहिए कि जो वर्कर्स थे या फिर जो लोग काम किया करते थे, ऐसा नहीं था कि वो पहली बार 1789 में गए थे रिवोल्ट करने या फिर सरकार के खिलाफ उन्होंने प्रदर्शन किया था। 1789 के पहले भी बहुत बार उन्होंने प्रदर्शन किए थे, सरकार का विरोध किया था हाई टैक्सेस के खिलाफ या फिर जो हाई प्राइसेस है उनके खिलाफ। लेकिन उनके पास इतना पावर नहीं था या फिर वो इतने पावरफुल नहीं थे, एजुकेटेड नहीं थे कि वो सोसाइटी में और इकोनॉमिक्स में इतना चेंज लाने पाएं, अपने पक्ष में फैसले लाने पाएं। वहां पर सरकार आसानी से सैनिकों को भेजती थी, कुछ भी करती थी, उनके रिवोल्ट को या फिर उनके प्रदर्शन को दबा दिया जाता था, खत्म कर दिया जाता था। लेकिन जो मिडिल क्लास आया उस समय, यानी सेवनटीन, सेवेंटी, एटीन सेंचुरी के दौरान जो मिडिल क्लास आया वो काफ़ी एजुकेटेड था, वो काफ़ी पावरफुल था, उस, वो उसके पास काफ़ी पैसा भी था और उसके पास इतने रिसोर्सेज थे कि वो आसानी से इस तरीके के चेंजेस को ला सके। और देखिए यहाँ पर ये सवाल उठता है कि ये मिडिल क्लास अचानक कहाँ से आ गया। तो मिडिल क्लास में देखिए वैसे लोग थे जो कि फ्रांस के जो ओवरसीज ट्रेड हो रहे थे, दूसरे देशों के साथ ट्रेड हो रहे थे, उससे लोगों, जिन लोगों ने पैसा कमाया था वो आपके आ गए ये मिडिल क्लास में, या फिर जो बिजनेसमैन हो गए, लोकल बिजनेसमैन, या फिर जो वकील हो गए, या फिर सरकार के पास काम करने वाले जो लोग हो गए, ये सभी आ गए मिडिल क्लास में। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि जो मिडिल क्लास के लोग थे उसमें जो एजुकेटेड लोग भी थे, पैसे वाले लोग भी थे, सभी लोग इस तरीके के इंक्लूडेड थे। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये उठता है कि ये जो लोग थे मिडिल क्लास के, इनका ये मानना था या फिर ये बिलीव करते थे कि जो लोग हैं उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, उनको इक्वल राइट्स मिलना चाहिए, सभी लोग, सभी लोगों को इक्वल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। और ये आइडियाज़ आखिर आए कहाँ से इन लोगों के पास, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि देखिए ये जो लोग थे, ऐसा नहीं था कि इन्होंने अचानक कुछ विचार किया और इनके मन में बहुत सारे आइडियाज़ आ गए, इक्वालिटी, लिबर्टी, इस तरीके के। यहाँ पर देखिए आ जाते हैं दो राइटर्स, जॉन लॉक और जीन जैक, जीन जैक रूसो। ये दोनों राइटर्स थे जिन्होंने किताबें लिखी थी, लोगों को बताया था अपने आइडियाज़ के बारे में, इक्वालिटी के ऊपर कि सभी लोगों को इक्वल राइट्स मिलने चाहिए, सभी लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए, सभी लोगों के लिए इक्वल लॉज होने चाहिए। तो ये जो दोनों राइटर्स थे, इनके आइडियाज़ को मिडिल क्लास द्वारा काफ़ी पसंद किया गया, काफ़ी उन्होंने पढ़ा, यानी मिडिल क्लास ने इनके आइडियाज़ को काफ़ी पढ़ा, उस पर डिस्कस किया, काफ़ी चीज़ें की। तब जाकर ये जो मिडिल क्लास था उसने इन दोनों के आइडियाज़ को एक्सेप्ट कर लिया, काफ़ी उस पर बिलीव करने लगे, काफ़ी उसको मानने लगे कि हाँ ये जो पूरा फ्यूडल सिस्टम है इसको हमें ख़त्म करना है, इसको हटाना है, किसी भी तरीके से इसको ख़त्म कर देना है। और इसके बाद जो ये आइडिया था ये जब लोगों के बीच में पहुंच गया, मिडिल क्लास के बीच में काफ़ी फैल गया, लोग इसको पढ़ने लगे, जानने लगे, समझने लगे। तो इसके बाद जो मिडिल क्लास के लोग थे वो जब भी कहीं मिलते थे पब्लिक मीटिंग्स में, वहां पर इस आइडिया के ऊपर डिबेट करते थे, बात करते थे, डिस्कशन करते थे। इसके अलावा एक मुहिम भी चलाया गया कि ये जो पूरा आइडिया है कि ये इक्वालिटी का, लिबर्टी का, ये जो आइडिया है इसको लोगों के बीच में फैलाया जाए। उसके लिए काफ़ी सारे बुक्स लिखे गए या फिर न्यूज़पेपर के जरिए इन आइडियाज़ को फैलाने की कोशिश की गई, या फिर इसके बाद जो लोग थे जो कि किताबें नहीं पढ़ सकते थे या फिर कुछ भी नहीं कर सकते थे, उनके लिए जगहों पर या फिर मीटिंग्स में इन चीज़ों को पढ़ा जाता था, यानी किताबों को पढ़ा जाता था और लोगों को बताया जाता था इन आइडियाज़ के बारे में। और इसके बाद जो लोग थे, चाहे वो आपको नीचे क्लास के लोग हो, मिडिल क्लास के लोग हो, सभी लोग इन आइडियाज़ के, इन आइडियाज़ से काफ़ी ज़्यादा परिचित हो गए, वो इस, इन आइडियाज़ को काफ़ी ज़्यादा जानने लगे। तो देखिए इसके बाद जब अमेरिका में revolution हुआ और अमेरिका में कॉन्स्टिट्यूशन, अ, अप-, अपनाया गया और वहां पर इन आइडियाज़ को अपनाया गया, यानी इक्वालिटी को, लिबर्टी को, इन आइडियाज़ को जब अपनाया गया तो वो एक तरीके के एक, एक तरीके से एग्जाम्पल बन गया मिडिल क्लास के लोगों के लिए कि हाँ जब अमेरिका में ये चीज़ हो सकता है तो हम अप-, अपने देश में भी ये चीज़ कर सकते हैं, हमारे देश में भी इक्वालिटी आ सकता है, लिबर्टी आ सकता है, इक्वल अपॉर्चुनिटी लोगों को मिल सकता है। तो ये पूरा आइडिया जो है वो लोगों के बीच में बहुत ही ज़्यादा फैल गया, लोगों ने इस आइडिया को एक्सेप्ट कर लिया, लोगों ने इस आइडिया पर बिलीव करना शुरू कर दिया। लेकिन इसी बीच में एक न्यूज़ आ जाता है कि जो सरकार है वो अब जा रही है टैक्सेस को बढ़ाने के लिए, यानी ये वाला जो न्यूज़ है यहाँ पर सिचुएशन जब हुआ सरकार के सामने काफ़ी प्रॉब्लमेटिक, तो सरकार ने डिसीजन लिया कि टैक्स बढ़ाना है। और ये न्यूज़ जब लोगों के बीच में आया तो लोग जो थे वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो गए, काफ़ी उनके बीच में गुस्सा, मन में गुस्सा भर गया और वो उनके अंदर जो ये विचार चल रहा था, इस विचार की वजह से जो पूरा एक सिस्टम प्रिविलेजेस, यानी जो प्रिविलेजेस का जो सिस्टम है, ये पूरा फ्यूडल सिस्टम वाला, इससे वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो गए, काफ़ी हेट करने लगे और वो एकदम जल्दी में हो गया कि इसको कैसे भी करके ख़त्म करना है। तो ये तो हमने बैकग्राउंड इस चैप्टर का देख लिया कि यानी जो french revolution हुआ उसके पहले क्या इवेंट हुए। इसके बाद जो हमारा अब देखेंगे उसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से जो हमारा french revolution है वो किन स्टेजेस में हुआ, कैसे कैसे हुआ, इस चीज़ को इसके बाद अब हम देखने वाले हैं। तो देखिए पिछले वीडियो में जब हमने एंड किया था, खत्म किया था, तो वहां पर हमने दो तीन पॉइंट्स देखे थे, जैसे कि सबसे पहला सरकार ने यानी कि राजा ने डिसीजन लिया कि अब हमको टैक्स बढ़ाना पड़ेगा, टैक्स बढ़ाने के बिना मेरा कुछ नहीं होने वाला है, मैं अपना राजपाट सही तरीके से नहीं चलाने पाऊंगा। दूसरा हमने देखा कि जो जनता थी उसमें काफ़ी, उसको काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा था, उसके जो बजट था घर का वो काफ़ी गड़बड़ हो चुका था, सामानों के जो प्राइसेस थे वो काफ़ी हाई हो चुके थे। तो इसलिए जनता भी एक तरीके से आक्रोश में थी सरकार के खिलाफ, जो राजा था उसके खिलाफ। और उसके साथ ही जनता के बीच में जो इक्वालिटी की बातें या फिर right to life, right to equality, equal opportunity, इस तरीके के विचार जनता के बीच में पहुंच चुके थे। जनता उन बातों पर विश्वास करने लगी थी और वो अपने देश में इस तरीके का शासन चाह रही थी कि वो जहां पर लोगों को इक्वालिटी ट्रीट किया जाए, किसी को स्पेशल स्टेटस नहीं मिले, किसी को स्पेशल कोई प्रिविलेज नहीं मिले, सभी लोगों को इक्वल ट्रीटमेंट मिले। तो इसके बाद अब आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि आगे क्या हुआ। तो इसके बाद वहां पर हमने देखा कि सरकार ने तो टैक्स बढ़ाने का डिसीजन ले लिया, लेकिन फ्रांस में एक चीज थी कि जो राजा था वो अपनी मर्जी से टैक्स को नहीं बढ़ा सकता था। ऐसा नहीं था कि आज उसको मन किया कि 10% से बढ़ाकर आज मैं 15% टैक्स कर देता हूं तो राजा अपनी मर्जी से टैक्स को बढ़ा सकता था। नहीं, जो राजा था उसको टैक्स बढ़ाने के लिए जाकर स्टेट जनरल का परमिशन लेना होता था। ये एक तरीके का पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन था, एक संस्था थी जो कि टैक्स बढ़ाने को लेकर डिसीजन लेती थी। यानी राजा अपनी मर्जी से टैक्स नहीं बढ़ा सकता है, इसके परमिशन के बिना वो टैक्स नहीं बढ़ा सकता है। और राजा ने तय किया कि स्टेट जनरल का मीटिंग बुलाया जाएगा जहां पर टैक्स बढ़ाने का डिसीजन लिया जाएगा। और ये मीटिंग बुलाया गया 5 मई 1789 को। और ये जो मीटिंग हुआ इसमें तीनों स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव्स को बुलाया गया। यानी कि जब भी ये मीटिंग होती थी इसमें तीनों स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव आते थे, हर स्टेट से रिप्रेजेंटेटिव अलग-अलग आते थे, वो लोग वोट करते थे और फिर डिसाइड होता था कि टैक्स बढ़ेगा या फिर नहीं बढ़ेगा। इस बार भी मीटिंग को बुलाया गया जिसमें तीनों स्टेट ने पार्टिसिपेट किया और जो फर्स्ट और सेकंड स्टेट थे उसमें से तीन-तीन सौ लोग आए रिप्रेजेंटेटिव के रूप में, और जो हमारा थर्ड स्टेट था, जो सबसे लोएस्ट स्टेट था, उसमें से 600 लोग आए, सिक्स हंड्रेड, 600 लोग आए। और देखिए यहां पर एक बात आपको ध्यान देनी चाहिए कि जो थर्ड स्टेट था उसमें ऐसा नहीं था कि आपके गरीब लोग आए थे, यानी कि जो अमीर लोग थे, जो कि मिडिल क्लास थे, मर्चेंट्स थे, या फिर जो गवर्नमेंट में काम करता है, इस तरीके से जो मिडिल क्लास यानी कि आपके थर्ड स्टेट के जो हायर क्लास हो गए, वो लोग आए थे वहां पर अपनी बात को रखने के लिए। और उसका रीजन ये था कि जो ये स्टेट जनरल का मीटिंग हो रहा था, इस मीटिंग में जो महिलाएं थी उनको आना एकदम बैन था। इसके साथ ही जो पेजेंट्स थे उनको आना बैन था, या फिर आर्टिसंस को आना बैन था, यानी जो गरीब लोग थे वो यहाँ पर जो थर्ड स्टेट है उसकी बातों को रखने के लिए नहीं आ सकते थे। सिर्फ जो अमीर लोग थे थर्ड स्टेट के वो आ सकते थे वहां पर। लेकिन यहां पर हमको ध्यान रखना चाहिए कि हमने जैसे पिछले वीडियो में पढ़ा था कि जो मिडिल क्लास था फ्रांस का उस समय का, उसके बीच में जो डेमोक्रेसी है या फिर जो इक्वालिटी है, इक्वल ट्रीटमेंट है, इस तरीके के विचार काफी आ चुके थे, वो इन विचारों पर विश्वास करने लगा था। तो इस वजह से ये जो 600 लोग यहां पर आए थे, यानी जो 600 लोग थर्ड स्टेट से आए थे, ये ऐसा नहीं था कि इन्होंने गरीबों की बातों को बिल्कुल ही दरकिनार कर दिया, उनकी बातों पर ध्यान नहीं दिया, सिर्फ अपनी जाकर बात वहां पर की। तो जब ये स्टेट जनरल की मीटिंग के लिए जा रहे थे, उसके पहले करीब चालीस हजार लेटर इन रिप्रेजेंटेटिव के पास आए, जिनको कि गरीब लोगों ने भेजा था, पेजेंट ने भेजा था, मजदूरों ने भेजा था और भी लोगों ने भेजा था, जो कि अपनी परेशानियों को इन, इनके पास भेजा था कि मेरी क्या परेशानी है, मुझे क्या डिमांड है। और इसके बाद इन 600 लोगों ने उसका पूरा एक सार निकाला कि जो वहां पर जाके बातें रखनी है, सरकार से डिमांड करना है। इसके बाद देखिए जब ये मीटिंग हुआ तो मीटिंग में जब ये जाने लगे, तो मीटिंग में जब ये गए तो वहां पर मीटिंग में वोटिंग का प्रोसेस आया। वोटिंग का प्रोसेस क्या था? वोटिंग का प्रोसेस था कि जो तीनों स्टेट हैं, तीनों के पास एक एक वोट होंगे, यानी फर्स्ट स्टेट के पास एक वोट, सेकंड स्टेट के पास एक वोट और थर्ड स्टेट के पास एक वोट। तो इस तरीके से तो पहले तो राजा को तो एक तरीके से फर्स्ट और सेकंड स्टेट को टैक्स देना नहीं है, उन लोगों को सिर्फ आकर बैठकर जाकर वहां पर वोट देना है कि हाँ टैक्स को बढ़ा दिया जाए। प्रॉब्लम तो होने वाली थी थर्ड स्टेट को, क्योंकि टैक्स थर्ड स्टेट को देना है। तो इस वजह से जो थर्ड स्टेट के जो रिप्रेजेंटेटिव थे, थर्ड स्टेट के जो लोग थे, उन्होंने डिमांड किया कि जो ये वोटिंग का प्रोसेस है इसमें चेंज किया जाए, यानी कि जो तीनों स्टेट को एक एक वोट मिला है उसके बदले में जितने भी लोग यहां पर मौजूद हैं स्टेट जनरल असेंबली में, सभी व्यक्ति को एक एक वोट दिया जाए। यानी कि जो थर्ड स्टेट है उसके पास 600 वोट हो जाएगा और जो सेकेंड और फर्स्ट स्टेट है उन लोग के मिलाकर भी 600 वोट हो जाएंगे। तो ऐसा डिमांड था लोगों का, ऐसा डिमांड था थर्ड स्टेट जो था उसके रिप्रेजेंटेटिव का। लेकिन उनकी बातों को बिल्कुल ही राजा द्वारा नकार दिया गया, यानी जो राजा था वो उसने इन, इनकी बातों को नकार दिया कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, आपको जितना जैसा कहा जा रहा है, जैसा पहले चलता आया है वैसा ही होगा, आपके पास सिर्फ एक वोट रहेगा। तो इस बात से नाखुश होकर या फिर इस बात का प्रोटेस्ट करते हुए जो थर्ड स्टेट के लोग थे उन्होंने वहाँ से उठकर बिल्कुल उसको छोड़ दिया और वहाँ से उठकर वो बाहर चले गए। इसके बाद वहाँ से जब वो उठकर बाहर चले गए तो इसके बाद वो 20 जून को, यानी 20 जून को वो मिले एक हॉल में, जो कि टेनिस हॉल ग्राउंड था, जो कि पेरिस में कहीं पर था, और वहाँ पर खुद को उन्होंने नेशनल असेंबली डिक्लेयर कर दिया कि हम जो हैं, हम जो लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, हम लोग अब फ्रांस के नेशनल असेंबली हैं जो कि जनता की बात करेंगे। यानी वो एक तरीके से खुद को फ्रांस की जनता का रिप्रेजेंटेटिव समझ रहे थे, यानी कि हम लोग जो है नेशनल असेंबली जो है, जो लोग हम 600 लोग यहाँ बैठे हुए हैं, ये लोग जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं। और इन्होंने डिसीजन लिया कि जो नेशनल असेंबली होगी वो सिर्फ बैठेगी नहीं बल्कि एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी जो कि राजा के पावर को लिमिट करेगा। यानी जब ये कॉन्स्टिट्यूशन बन जाएगा तो राजा को इस कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार चलना होगा, राजा अपनी मर्जी से डिसीजन नहीं लेने पाएगा, राजा अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं करने पाएगा। और ये जो नेशनल असेंबली थी इसको लीड कर रहे थे मिराबो और आबेसिए। तो देखिए ये जो दोनों लोग थे ये थर्ड स्टेट से बिलोंग नहीं करते थे। इसमें जो पहला आपका मिराबो था ये एक नोबल व्यक्ति था जो नोबल क्लास से बिलोंग करता था, और वहीं जो आपका आबेसिए था ये एक प्रीस्ट था, तो प्रीस्ट होने के लिए ये तो फर्स्ट स्टेट से बिलोंग करता था। लेकिन इन लोगों का बिलीफ था कि ये जो पूरा फ्यूडल सिस्टम है इसको खत्म करने की जरूरत है, इसको हटाने की जरूरत है और इसको आगे नहीं रहना चाहिए, ऐसा इनका बिलीफ था। तो इस तरीके से जो नेशनल असेंबली थी वो बनी, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण करने लगी, कॉन्स्टिट्यूशन बनाने लगी। लेकिन जब ये पूरा प्रोसेस चल रहा था, ये पूरा जब प्रोसेस चल रहा था, मई में यहाँ पर मीटिंग हुआ, मई से लोग बाहर चले गए, जून में 20 जून को यहाँ पर ये लोग बैठ गए, नेशनल असेंबली बैठ गई पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए, राजा के पावर को सीज करने के लिए। लेकिन ये पूरा जब प्रोसेस हो रहा था, इसी समय में जो पूरा फ्रांस था, फ्रांस में बहुत चीजें हो रही थी, क्योंकि फ्रांस में उस समय पर काफी जो सिचुएशन था वो काफी खराब था, काफी वहाँ पर काओस था, लोगों के बीच में फाइट चल रहे थे, बहुत चीजें हो रही थी। उसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं, क्योंकि देखिए वो जो साल था 1789 का, 1789 में जो फ्रांस था वहाँ पर काफी ठंड ज्यादा थी और इस वजह से जो पूरा फसल थी वो बहुत ज्यादा खराब हो चुका था, बहुत ज्यादा, आ, मतलब बहुत इलाकों का फसल खराब हो चुका था। और इस वजह से जो प्राइसेस थे फूड प्रोडक्ट के, जैसे कि ब्रेड हो गया और भी चीजें हो गई, उनके प्राइसेस बहुत ही ज्यादा हाई हो गए। इतने ज्यादा हाई हो गए कि जो गरीब लोग थे वो इन चीजों को खरीद नहीं पा रहे थे, या फिर, अ, उनको जो बजट था घर का वो काफी गड़बड़ हो चुका था। और इस वजह से जो लोग थे उनके मन में काफी एंगर हो गया, काफी गुस्सा हो गया कि आखिर ये हो क्या रहा है, हर साल दो साल तीन साल पर ये हो जाता है कि प्राइसेस बहुत हाई हो जाते हैं, सरकार कुछ करती नहीं है, राजा सिर्फ बैठा हुआ है राजा के पद पर, इस तरीके की बातें लोगों के बीच में चलने लगी।
और इसके बाद एक ऐसा इवेंट हुआ जहाँ पर लोग जो थे, जो कि लाइन में लगे हुए थे ब्रेड्स को खरीदने के लिए, और जो प्राइसेस थे वो काफ़ी हाई थे, और वहाँ पर पहले से लोग जो थे वो काफ़ी एंग्री थे। और इसके बाद कुछ ऐसा इवेंट हुआ जिसकी वजह से लोगों ने दुकान में तोड़फोड़ करना शुरू कर दिया और वहाँ पर दुकान पर अटैक कर दिया, लूट लिया, तोड़ दिया दुकान को, इस तरीके के इवेंट हुए। लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ हमें ध्यान देनी चाहिए कि ऐसा नहीं था कि सिर्फ बैड हार्वेस्ट की वजह से जो प्राइसेस काफ़ी हाई हुए थे, उसके साथ साथ जो शॉप्स थे, यानी जो बेकरी का शॉप था या फिर दूसरे तरीके के शॉप थे जहाँ पर प्रोडक्ट्स को बेचा जाता था, उन्होंने सामानों की जमाखोरी शुरू कर दी, यानी सामानों को अपने पास जमा करने लगे, प्राइसेस को और हाई करने लगे ताकि वो प्रॉफिट कमा सके। ये भी एक रीजन था जिसकी वजह से प्राइसेस जो थे वो काफी हाई हो गए। तो यहाँ पर हमने तो देख लिया कि जो लोग थे वो काफी एंग्री हो गए, उन्होंने दुकानों में अटैक कर दिया, दुकानों में तोड़फोड़ कर दी, लूट कर ली। और इस वजह से जो राजा था उसने सैनिकों से कहा कि अब तुमको शहर में आना है, यानी सैनिकों को शहर में बुला लिया। उसके बाद तो हमने पिछले वीडियो में देखा ही था क्या हुआ, 14 जुलाई 1789 को जो क्राउड थी वो काफी एंग्री हो गई, 7000 की संख्या में लोग जमा हो गए और उन्होंने बैस्टिल पर जाकर अटैक कर दिया और बैस्टिल को ध्वस्त कर दिया, वहाँ के कमांडर को मार डाला। तो ये तो बात हो गई पेरिस की। लेकिन पेरिस के अलावा जो देहाती इलाके थे, जो गाँव के इलाके थे, वहाँ पर भी बहुत सारी चीजें हो रही थी, क्योंकि जो देहाती इलाके थे वहाँ पर यह र्यूमर फैल गया कि जो लॉर्ड्स हैं, यानी जो नोबल फैमिलीज हैं जो कि गाँवों में रहती हैं, जिनके बड़े-बड़े महल हैं, जिनके बड़े-बड़े जमीन के टुकड़े हैं, जहाँ पर जो लोग हैं काम करते हैं, या फिर जो लॉर्ड्स हैं गाँव देहाती इलाकों के जो लॉर्ड्स हैं, जमींदार हम कह सकते हैं, जमींदार से आप अच्छी तरीके से समझेंगे उस चीज को, जो जमींदार हैं देहाती इलाकों के, उन्होंने काफी बड़ी संख्या में डकैतों लुटेरों को बुलाया है ताकि जो फसल है, जमीन में फसल लगी हुई है किसानों की, उस फसल को नष्ट किया जा सके, खत्म किया जा सके। तो इस बात से काफी ज्यादा एंग्री हो गए जो किसान थे या फिर जो लोग थे, वो काफी ज्यादा एंग्री हो गए। और एंग्री होकर वो इतने ज्यादा एंग्री हो गए कि उनको जो भी मिला, जैसे कुल्हाड़ी मिला या फिर कुछ भी मिला, उसको लेकर उन्होंने अटैक कर दिया। जितने भी जो नोबल फैमिलीज के महल थे, घर थे, उनको अटैक कर दिया। और जो देहाती इलाकों के जो महल हुआ करते थे फ्रांस में, उनको चितेऊ कहा जाता था, चीते। तो इस, ये फ्रेंच वर्ड है, इसमें कहीं पर सीते पढ़ा जाता है, कहीं पर चीते पढ़ा जाता है, तो इसका प्रोनाउंसिएशन आप क्लियरली देख लें। और अटैक करने के बाद वहाँ पर जितने भी फसल यानी अनाज जमा करके रखे गए थे उनको लूट लिया, यानी सभी अन, जो अन, जो अनाज थे, जो चीजें थी, सामान थी, उसको लूट लिया गया। और इसके साथ ही जितने भी टैक्स के या फिर जो लगान के रिकॉर्ड्स थे उसको नष्ट कर दिया, उसको खत्म कर दिया। और इसके साथ ही ये पूरा इवेंट ऐसा नहीं था कि एक दो गाँव में हुआ था, ये बहुत सारे जिलों में हुआ था, बहुत सारे जगह पर हुआ था। इस वजह से बहुत बड़ी संख्या में जो नोबल फैमिलीज थी वो अपने घरों को छोड़ दिया उन्होंने, और बहुत सारे लोग ऐसे थे जो कि दूसरे शहर में या फिर दूसरे देश में भी चले गए, दूसरे कंट्री में भी चले गए।
दूसरे कंट्री में भी चले गए। तो ये हमने देख लिया कि उस समय क्या सिचुएशन क्रिएट हुआ पूरे फ्रांस में, यानी कि कैसा एकदम रिवोल्ट एक तरीके का सरकार के खिलाफ या फिर राजा के खिलाफ रिवोल्ट हो, रिवोल्ट हो गया। इसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम राजा की बात करते हैं। तो देखिए राजा ने इस पूरे सिचुएशन को अच्छी तरीके से समझ लिया कि जो ये जो सिचुएशन है ये काफी डेंजर सिचुएशन है और इससे अगर मैं फाइट करने जाता हूं तो शायद मैं बच ना पाऊं या फिर मेरी सरकार ना बचने पाए। तो इसने वहां पर जो लुइस सिक्सटीन था राजा, उसने नेशनल असेंबली को रिकॉग्नाइज कर लिया, यानी उसको मान्यता दे दी और इसके साथ ही कॉन्स्टिट्यूशन को भी एक्सेप्ट कर लिया, यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो अब राजा पर भी लागू होगा और राजा अब कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार काम करेगा। राजा जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार काम करेगा। इसके बाद 4 अगस्त को, यानी 4 अगस्त 1789 की रात को जो नेशनल असेंबली थी उसने सारे फ्यूडल सिस्टम को खत्म कर दिया और इसके साथ ही जो क्लर्गी क्लास था, यानी जो फर्स्ट क्लास था, जो चर्च का क्लास था या फिर जो पादरियों का क्लास था, उसको सारे प्रिविलेजेस छोड़ने पर मजबूर कर दिया कि नहीं, आपको अब किसी भी तरीके का प्रिविलेज नहीं मिलेगा, आपको कोई स्पेशल प्रिविलेज नहीं मिलेगा, आपको एक नॉर्मल व्यक्ति की तरह बिहेव करना होगा। तो इसके बाद जो चर्च था, यानी जो चर्च द्वारा जो टैक्सेस लिए जाते थे उसको भी खत्म कर दिया गया, जो लैंड चर्च द्वारा ओन किए जाते थे उसको भी छीन लिया गया और इसकी वजह से जो सरकार थी उसको बहुत ही बड़ा एक संपत्ति प्राप्त हो गया, यानी 2 बिलियन लिवरे का, जो कि लिवरे फ्रांस की करेंसी थी, 2 बिलियन लिवरे के बराबर संपत्ति वहां की सरकार को प्राप्त हो गई, नेशनल असेंबली को प्राप्त हो गई। इसके बाद अगर हम आगे देखें तो अब हम देख लेते हैं कि जो फ्रांस था, जब ये पूरा रिवोल्ट हो गया, वहां पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की स्थापित हो गई, यानी एक तरीके का स्ट्रक्चर जहां पर मोनार्की तो रहेगा, यानी राजा तो रहेगा, लेकिन वो कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार बिहेव करेगा, ऐसा स्ट्रक्चर वहां पर क्रिएट हो गया। इसके बाद अब हम देखते हैं पूरा जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर उसके बाद बनाया गया, यानी जब कौन, जो ड्राफ्ट था कॉन्स्टिट्यूशन का वो जब कंप्लीट हुआ तो उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन किस तरीके से काम में आया या फिर जो पूरा पॉलिटिकल स्ट्रक्चर कैसा था, इस चीज को देख लेते हैं। तो नेशनल असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन को 1791 में कंप्लीट किया, 1791 में कॉन्स्टिट्यूशन का काम कंप्लीट हुआ और इसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन में जो पावर था वो एक जगह पर जमा होने से रोकने के लिए पावर को तीन जगहों पर डिवाइड कर दिया गया। पहला तो हो गया लेजिस्लेचर, दूसरा हो गया एग्जीक्यूटिव और तीसरा हो गया जुडिशरी। इन तीन जगहों पर पावर को डिवाइड कर दिया गया और इसके साथ ही जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें जो जनता थी यानी जो लोग थे उसके राइट्स को डिफाइन किया गया, यानी राइट्स ऑफ सिटीजन डिफाइन किया गया, जिसमें बहुत सारे राइट्स डिफाइन गए किए गए, जैसे कि right to life, freedom of speech, equality before law, इस तरीके से। और ये सभी जो राइट्स थे ये हर एक फ्रेंच नागरिक को प्राप्त थे जन्म जन्म होने के साथ, यानी जैसे ही जन्म होगा आपको ये राइट्स मिल जाएंगे। इस तरीके से पूरा कॉन्स्टिट्यूशन तैयार हुआ। अब इसके बाद ये जो इमेज है ये हमें बताता है फ्रांस के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को, जो कि 1791 के जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आया था उसमें डिफाइन था। तो इसमें देख लेते हैं, तो तीन पार्ट्स में हमने देखा कि पावर को डिवाइड किया गया था। पहला हो गया जुडिशरी, दूसरा एग्जीक्यूटिव और तीसरा लेजिस्लेचर। तो यहां पर देखिए एक चीज हमें ध्यान रखनी चाहिए कि हमने देखा कि लोगों को एक तरीके से जो नेशनल असेंबली थी उसने पूरा कॉन्स्टिट्यूशन निर्माण कर दिया। कॉन्स्टिट्यूशन निर्माण करने के बाद लोगों को वोटिंग का अधिकार मिला, लेकिन यहां पर एक चीज ध्यान रखनी चाहिए कि वोटिंग का जो अधिकार मिला वो वोटिंग का अधिकार सभी लोगों को प्राप्त नहीं था, यानी जितने भी फ्रांस में लोग थे सभी लोग वोट नहीं कर सकते थे। यहां पर एक कंडीशन था, वैसे मर्द मर्द यानी कि लेडीज वोट नहीं कर सकती थी, सिर्फ मर्द वोट कर सकते थे जिनकी उम्र 25 साल से ज्यादा हो, और इसके साथ ही 25 साल की उम्र से ज्यादा होने के साथ जो कि तीन दिन के मजदूरी यानी मजदूर के वेतन के बराबर टैक्स देते हो, वो लोग ही एक्टिव सिटीजन थे, यानी कि वो लोग ही वोट दे सकते थे। यानी कि जो एक्टिव सिटीजन थे, मतलब कि जो लोग इतना ज्यादा टैक्स देते हैं और ट्वेंटी फाइव की उम्र के ऊपर हैं, उन्हीं को एक्टिव सिटीजन कहा जाता था और बाकी सब पैसिव पैसिव सिटीजन थे। तो जो एक्टिव सिटीजन थे वही सिर्फ वोटिंग में पार्टिसिपेट कर सकते थे या फिर वोट लेकर वो किसी पद पर जा सकते थे। तो ये जो एक्टिव सिटीजन थे जिनकी संख्या थी करीब चार मिलियन यानी चालीस लाख, इसके अलावा तीन मिलियन लोगों को जो कि पैसिव सिटीजन थे या फिर जो महिलाएं थी उनको भी वोट का अधिकार प्राप्त नहीं था, या फिर जो पच्चीस साल से नीचे जो लोग थे उनको भी वोट करने का अधिकार प्राप्त नहीं था। ये जो चार मिलियन लोग थे ये डायरेक्टली असेंबली को नहीं चुनते थे, ये सबसे पहले पचास हजार की संख्या में इलेक्टर्स को चुनते थे और फिर ये जो इलेक्टर्स थे ये असेंबली को चुनते थे जिनकी संख्या 745 हुआ करती थी, यानी 745 मेंबर्स हुआ करते थे नेशनल असेंबली में। और ये जो असेंबली होती थी ये राजा के ऊपर कंट्रोल रखती थी और इसके साथ ही मिनिस्टर्स के ऊपर कंट्रोल रखती थी जो कि एग्जीक्यूटिव का हिस्सा हुआ करते थे। और इसी तरीके से जो एक्टिव सिटीजन थे वो जुडिशरी को भी चूज किया करते थे वोटिंग के जरिए, जो कि इससे अलग एक एंटिटी थी। तो इस तरीके का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर बना 1791 के कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार। तो देखिए ये हमने देखा कि french revolution का पूरा स्टेप क्या-क्या हुआ।
और इसमें क्या-क्या पूरा इवेंट्स हुए। इसके बाद देखिए हम देखेंगे कि ये जो पूरा प्रोसेस हो गया 1791 में हमारा गवर्नमेंट बन गया, नेशनल असेंबली बन गई, कॉन्स्टिट्यूशन लागू हो गया, राजा के ऊपर कंट्रोल हो गया। इसके बाद क्या इवेंट्स हुए इसको हम देखने वाले हैं इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में। तो देखिए अगर आपने पिछला वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि पिछले वीडियो में हमने french revolution की शुरुआत को डिस्कस किया था और हमने देखा था कि फ्रांस में 1791 में कॉन्स्टिट्यूशन का काम कंप्लीट हुआ था और उसके बाद राजा ने कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट कर लिया था, यानी कि फ्रांस में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की स्थापित हो चुकी थी। और इस वीडियो में अब हम उसके आगे का देखने वाले हैं कि आखिर 1791 में जब कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की स्थापित हो गई, राजा ने कॉन्स्टिट्यूशन को मान्यता दे दी, उसके बाद फ्रांस में क्या हुआ। तो देखिए ये चीज तो हमने देखा कि कॉन्स्टिट्यूशन पर राजा ने साइन कर दिया, कॉन्स्टिट्यूशन को राजा ने अपना लिया, लेकिन ऐसा नहीं था कि उसको अपनाने के बाद राजा बिल्कुल शांत बैठ गया और फ्रांस, फ्रांस बिल्कुल स्थिर हो गया। नहीं, उसके बाद भी बहुत सारे इवेंट्स हुए थे। उन चीज़ों को हम थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये हुआ कि जो लुइस सिक्सटीन था वो लगातार दूसरे देशों के साथ नेगोशिएशन कर रहा था, बातचीत कर रहा था, यानी कि जो उसके पड़ोसी देश थे जैसे प्रसा, ऑस्ट्रिया, उसके साथ वो लगातार डिस्कशन में था कि आप हमारे देश में सैनिक भेजिए और फिर से मुझे स्थापित कीजिए, यानी राजा को स्थापित कीजिए। तो अब यहाँ बात आता है कि दूसरे देश क्यों इसमें इंटरेस्टेड थे, कि वो क्यों चाहते थे कि सैनिक भेजकर राजा को फिर से स्थापित किया जाए। तो उनकी चिंता ये थी कि जो चीज फ्रांस में हुआ, जो पूरा रिवॉल्यूशन फ्रांस में हुआ, अगर वो रिवॉल्यूशन, रिवॉल्यूशन पूरे यूरोप में फैल जाए, यानी कि प्रसा में भी वही रिवॉल्यूशन होने लगे, ऑस्ट्रिया में भी वही होने लगे, दूसरे देशों में भी यही चीज़ होने लगे, तो वो पु-, पु-, जो चीज़ है वो यूरोप के जो दूसरे राजतंत्र वाले देश हैं, यानी राजा जहां पर हैं, उनके लिए ये चिंता की बात थी। इसलिए वो चाहते थे कि फ्रांस में जो भी प्रॉब्लम हो रही है, जो भी चीज़ें हो रही है, उसको जल्दी से जल्दी शांत कर दिया जाए। लेकिन जब तक राजा, यानी जब तक लुइस सिक्सटीन ये पूरा डिस्कशन कंप्लीट करता, या फिर जो, जो प्रसा और ऑस्ट्रिया थी उसके, उसकी आर्मी यहाँ पर आती, फ्रांस में आती, उसके पहले ही जो नेशनल असेंबली थी उसने वार डिक्लेयर कर दिया प्रशा के ऊपर और फ्रा-, जो ऑस्ट्रिया था उसके साथ। तो ये जो नेशनल असेंबली द्वारा वार डिक्लेयर किया गया, इसको जनता का काफी समर्थन मिला। बहुत बड़ी संख्या में लोगों ने इस वार का समर्थन किया और हजारों लाखों की संख्या में लोग जो थे फ्रांस की आम जनता, उसने युद्ध में पार्टिसिपेट करने का, अ, अ, डिसीजन लिया और वो वॉल्यूं-, वॉलंटियर करके काफी बड़ी संख्या में युद्ध में चले गए। तो देखिए ये जो हजारों लोग जा रहे थे इस पूरे युद्ध में, यानी कि आर्मी में शामिल हो रहे थे, प्रशा ऑस्ट्रिया के खिलाफ युद्ध लड़ने जा रहे थे, तो वो इस युद्ध में शामिल इसलिए हो रहे थे क्योंकि जो फ्रांस की आम जनता थी उसका मानना ये था कि देखिए ये जो पूरा युद्ध हो रहा है, यानी कि जो ये रिवॉल्यूशनरी वार हो रहा है फ्रांस और प्रशा और ऑस्ट्रिया के बीच में, ये जो युद्ध है ये फ्रांस की जो आम जनता है, एक आम नागरिक है, और जो दूसरे देशों में बैठे हुए हैं एरिस्टोक्रेटिक लोग बैठे हुए हैं या फिर जो राजा है उनके बीच में हो रहा है, यानी हम राजा से टक्कर लेने जा रहे हैं, हम एरिस्टोक्रेटिक लोगों से टक्कर लेने जा रहे हैं। तो इस भावना के साथ जो लोग थे, जो सैनिक थे, यानी जो आर्मी में शामिल हुए थे, वो जा रहे थे युद्ध लड़ने। इसके बाद देखिए यहाँ पर एक आता है गाने का नाम जो कि है मर्शीले। तो देखिए ये जो सॉन्ग है ये सोल्जर्स द्वारा गाया जा रहा था, ये एक तरीके का देशभक्ति सॉन्ग था और ये आज फ्रांस की जो नेशनल एंथम, नेशनल एंथम है आज फ्रांस की मर्शीले। और ये इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि रास्ते में जो मर्सीले के सैनिक थे उन, उन्होंने इसको पहली बार गाया था। और देखिए यहाँ पर एक चीज हमें ध्यान देनी चाहिए कि ये जो पूरा इवेंट हुआ, यानी कि लोग युद्ध में चले गए, रिवॉल्यूशनरी वार होने लगा, तो ये सारे वार जो थे, इन वार्स की वजह से लोगों को परेशानी भी बहुत ज्यादा हुई। जो फ्रांस में जो लोग रह रहे थे वो तो चले गए वार में, यानी मर्द लोग तो चले गए वार में, और जो महिलाएँ थी वो अपने घरों में रह गई। और महिलाओं के ऊपर ये जिम्मेदारी आ गया कि जो महिलाएँ हैं वो अपने घर का खर्चा चलाएँ और अपने बच्चों का लालन पालन करें, पूरा जो घर की स्थिति है उसको संभालने की घर की जिम्मेदारी महिलाओं के ऊपर आ गई। लेकिन इन सभी इकोनॉमिक परेशानियों के बावजूद जो फ्रांस का पॉपुलेशन था उसमें बहुत बड़ा हिस्सा वो ये चाहता था कि इस वार को कंटिन्यू किया जाए, यानी आगे भी हमें इस वार को लड़ते रहना चाहिए, हमें इस वार में शामिल होना चाहिए और इस वार को आगे बढ़ाना चाहिए। उसका रीजन ये था कि जो गरीब लोग थे फ्रांस के, यानी जो कोई मजदूर है, कोई पेजेंट है, कोई कुछ और है जो कि उतना वेल ऑफ नहीं है, तो उसका ये मानना था कि जो 1791 में कॉन्स्टिट्यूशन आया है उस कॉन्स्टिट्यूशन में अमीर लोगों को तो अधिकार मिल गया वोट देने का, यानी जो अमीर हैं जो कि टैक्स देते हैं वो तो वोट दे सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन जो गरीब लोग हैं वो अभी तक उनको अधिकार नहीं दिया गया है। और अगर हम इस तरीके का रिवॉल्यूशन में शामिल होते हैं और सभी जगहों पर इन चीज़ों में पार्टिसिपेट करते हैं तो आगे हम भी हकदार बन सकते हैं। इस तरीके की लोगों में मेंटालिटी चल रही थी, लोगों में विचार चल रहे थे। और जब ये चीज़ हो रहा था, यानी रिवॉल्यूशनरी वार्स हो रहे थे, उसी बीच में फ्रांस में काफ़ी बड़ी संख्या में पॉलिटिकल, आगे के जो फ्रांस की हिस्ट्री उसमें आगे काफ़ी इंपॉर्टेंट है पॉलिटिकल क्लब, उसको यहाँ पर हम देखेंगे। लेकिन जो पॉलिटिकल क्लब्स थे वो इंपॉर्टेंट उस समय इसलिए हो गए क्योंकि यहाँ पर लोग जो थे वो आकर अपनी बातों को रख सकते थे, उनका क्या पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू है या फिर सरकार की कोई नीति है वो सही है गलत है, क्या उनका सोचना है उस नीति के बारे में, इन सभी चीज़ों के बारे में वहाँ पर वो बातचीत कर सकते थे, डिस्कशन कर सकते थे। और ऐसा नहीं था कि सिर्फ मर्दों ने अपना पॉलिटिकल क्लब बनाया था, महिलाओं ने भी काफ़ी बड़ी संख्या में पॉलिटिकल क्लब्स बनाए थे, वो भी अपनी बातों को रखते थे, डिस्कशन करते थे अपना सारे पॉलिटिकल मुद्दों पर। तो देखिए इस जितने भी पॉलिटिकल क्लब्स थे उसमें से जो जैकोबिन क्लब था वो सबसे इंपॉर्टेंट था या फिर सबसे पॉपुलर था। तो देखिए, जैकोबिन क्लब के पॉपुलर होने का एक रीजन ये था कि जो जैकोबिन क्लब था वो गरीबों का क्लब था। इसका मतलब ये हुआ कि जो फ्रांस के गरीब लोग थे, जैसे कोई मजदूर हो गया, आर्टिशन हो गया, या फिर कोई छोटा मोटा दुकान चला रहा है, तो वो लोग अगर किसी पॉलिटिकल क्लब में जाते थे तो वो था जैकोबिन क्लब। और जैकोबिन क्लब इसी वजह से काफी ज्यादा पावरफुल हो गया क्योंकि उसके पास बहुत बड़ी संख्या में मेंबर्स हो गए, बहुत बड़ी संख्या में समर्थक हो गए। और जो जैकोबिन क्लब के जो लोग थे वो आपको, जैसा मैंने कहा, लोअर सेक्शन से आते थे। और इसके साथ ही जो जैकोबिन क्लब था उसका लीडर था मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर। और ये जो व्यक्ति है ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में यहां पर हम reign of terror में पढ़ने वाले हैं। लेकिन ये व्यक्ति इस पूरे जैकोबिन क्लब का लीडर था। और जो मेंबर्स थे जैकोबिन क्लब के, उन्होंने स्ट्रिप ट्राउजर पहनना शुरू कर दिया, यानी ट्राउजर्स पहनने शुरू कर दिए। स्ट्रिप यानी उसमें धारी धारी होता था, आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं, इस पूरे डिस्प्ले पर इमेज में आप देख सकते हैं। और इनको कहा जाने लगा सांस कुलोत, सांस कुलोत, सेंस कुलोत, इस तरीके से कहा जाता है कुलोत। और इसके बाद ये तो बात हो गई हमारे पूरा एक थ्योरी कि क्या हो रहा था जैकोबिन क्लब, जैकोबिन क्लब, क्लब क्या था, इन चीजों के बारे में हमने देख लिया। अब इसके बाद देख लेते हैं कि जैकोबिन क्लब ने क्या एक्शन लिया, क्या काम किया एक जैकोबिन क्लब ने। तो देखिए, जब 1792 के गर्मियों में जो हमारा फ्रांस था वहां पर सामानों के दाम काफी हाई थे और जो सामानों की जो सप्लाई थी वो काफी कम थी, तो इस वजह से पेरिस के लोगों में काफी ज्यादा गुस्सा था, काफी उनके मन में आक्रोश हो रहा था इस पूरे सिचुएशन को लेकर। तो इसी चीज को देखते हुए जो जैकोबिन क्लब के लोग थे उन्होंने डिसीजन लिया कि हमको एक आंदोलन करना चाहिए या फिर रिवोल्ट करना चाहिए पेरिस के लोगों को लेकर। और इसके बाद उन्होंने 10 अगस्त, जो 10 अगस्त तारीख था 1792 का, उस दिन उन्होंने रिवोल्ट किया, या फिर हम कह सकते हैं वो निकले तो थे एक तरीके का विरोध करने, लेकिन वो उसका सिचुएशन पूरा रिवोल्ट वाला हो गया। और उन्होंने राजा के महल पर अटैक कर दिया और वहां पर राजा के गार्ड्स, गार्ड्स की हत्या कर दी और इसके बाद राजा को कैप्चर कर लिया, उसको बंदी बना लिया। राजा को कैप्चर करने के बाद जब नेशनल असेंबली में यह बात पहुंची तो नेशनल असेंबली में जब इस बात पर डिस्कस हुआ तो उसके बाद नेशनल असेंबली ने ये डिसीजन लिया कि जो राजा है या फिर जो राजा का पूरा परिवार है उसको इम्प्रिजन कर दिया जाए, उसको जेल में डाल दिया जाए। और इस पूरे इवेंट के बाद जब नए चुनाव हुए, जब नए चुनाव हुए तो उस चुनाव में ये जो पहले व्यवस्था था कि जो लोग टैक्स देते हैं सिर्फ वही वोट दे सकते हैं, इस व्यवस्था को खत्म कर दिया गया, हटा दिया गया। और इसके बाद जो व्यवस्था लाई गई, उसमें 21 साल के उम्र से ऊपर जितने भी मर्द थे वो सभी वोट दे सकते थे, चाहे उनके पास पैसे हो चाहे नहीं हो, या फिर वो अमीर हो गरीब हो, इन सभी चीज़ों को छोड़कर सभी लोग जो कि 21 साल से जिनका ऊपर एज है वो लोग वोट दे सकते थे। और इसके बाद जो ये जो चुनाव हुआ, इसमें जो जैकोबिन्स थे वो पावर में आ गए, वो चुनाव जीत गए। और इसके बाद जो ये नया असेंबली बना, इस असेंबली को अब नेशनल असेंबली नहीं कहा जाता था, इसको अब कहा जाने लगा कन्वेंशन। यानी अब ये नेशनल असेंबली का नाम चेंज होकर हो गया कन्वेंशन। और इसके बाद 21 सितंबर सत्रह सौ बानवे, 21 सितंबर 1792 को जो असेंबली थी उसने फ्रांस में से मोनार्की को खारिज कर दिया, यानी खत्म कर दिया, और उसके जगह पर फ्रांस को रिपब्लिक डिक्लेयर कर दिया गया। मोनार्की खत्म करने का मतलब ये हुआ कि पहले तो डेमोक्रेसी आ चुकी थी फ्रांस में, लेकिन वहां पर राजा मौजूद था, वो एक तरीके का कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की वाला सिचुएशन था, यानी राजा जो होगा वो कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करेगा। लेकिन यहां पर अब राजा को पूरी तरीके से हटा दिया गया और वहां पर रिपब्लिक ला दिया गया। अब ये रिपब्लिक का मतलब तो आप जानते होंगे, नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता देता हूं। रिपब्लिक का मतलब होता है कि हमारा जो देश होगा उसमें जो सबसे सर्वोच्च पद पर जो भी व्यक्ति बैठेगा, सबसे ऊंचे पद पर जो भी व्यक्ति बैठेगा वो आम नागरिक होगा। वहां पर खानदान वाला व्यवस्था नहीं चलेगा, यानी बाप के बाद बेटा, उसके बाद उसका बेटा, इस तरीके से नहीं। जैसे इंडिया में देखते हैं राष्ट्रपति कौन है, वो एक आम नागरिक है, कोई भी व्यक्ति जाकर चुनाव जीतकर राष्ट्रपति बन सकता है। उसी तरीके से आप चाइना में जाएंगे तो चाइना में कोई भी व्यक्ति वहां का जो भी प्रोसेस हो उसके जरिए वो राष्ट्रपति बन सकता है, खानदानी प्रथा वहां पर नहीं चलती है। उसी तरीके से लेकिन अगर आप ब्रिटेन को देखें तो ब्रिटेन रिपब्लिक नहीं है, ब्रिटेन आपका डेमोक्रेटिक है लेकिन रिपब्लिक नहीं है, क्योंकि ब्रिटेन की जो महारानी है विक्टोरिया, वो अभी भी ब्रिटेन की महारानी है, यानी वो सबसे हेड है ब्रिटेन की। वहां पर डेमोक्रेसी है लेकिन ब्रिटेन अभी भी आपका रिपब्लिक नहीं हुआ है। इसके बाद देखिए जो लुइस सिक्सटीन था उस पर ट्रायल चला कि आपने देशद्रोह किया, यानी ये जो यहां पर मुद्दा हमने सबसे शुरू में देखा था कि लुइस सिक्सटीन डिस्कशन कर रहा था दूसरे देशों के साथ इस तरीके से, तो उसके आधार पर उसको देशद्रोह का मुकदमा चलाकर उसको मौत की सजा दी गई और उसको बाद में पब्लिकली एग्जीक्यूट कर दिया गया, उसको गिलेटिन में काट दिया गया उसका गर्दन। और उसी तरीके से जो उसकी रानी थी मैरी एंटोनेट, उसकी भी हत्या कर दी गई, उसका भी वही हाल हुआ आगे चलकर। तो ये पूरा सिचुएशन हमने देख लिया। अब हम देखते हैं कि जो ये जैकोबिन क्लब्स था, यानी जैकोबिन्स जो थे वो जब पावर में आ गए तो पावर में उनके आने के बाद क्या हुआ। तो देखिए जो जैकोबिन्स का जो पावर था, यानी जो रूल था, उसको कहा जाता है reign of terror, यानी आतंक का काल या फिर आतंक की अवधि हम कह सकते हैं हिंदी में।
तो देखिए, ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो पूरा समय था, यानी जब जैकोबिन्स ने रूल किया था 1793 से 1794 के बीच में, उस समय में इतनी कड़ाई बरती गई थी कि सभी लोग काफी परेशान थे या फिर बहुत ही ज्यादा उनके साथ बुरा बर्ताव किया जा रहा था। और ऐसा कहा जाता है कि करीब चालीस हजार की संख्या में लोगों को या तो फांसी दी गई थी या जेल में थे या कहीं थे। तो बहुत बड़ी संख्या में लोगों का धरपकड़ हुआ था, बहुत बड़ी संख्या में लोगों को सजा दी गई थी। तो देखिए, ये जो लीडर था इनका रोबेस्पियर, उसने काफी हार्ड पॉलिसी अपनाई थी और उसने काफी बड़ी संख्या में पनिशमेंट दिया था, लोगों पर काफी कंट्रोल करके रखा हुआ था। फॉर एग्जाम्पल, वो जिसको भी देखता था कि जो कि रिपब्लिक का एनिमी है, यानी जो रिपब्लिक विचारधारा है उसको जो भी विरोध करता था उसको रोबेस्पियर पकड़कर जेल में डाल देता था या फिर उसको मौत की सजा दी जाती थी, या फिर आपके जैसे दूसरे पार्टी के लोग हो गए, या फिर उसके पार्टी के लोग जो कि उसकी बात को नहीं मानते थे, या फिर जो पहले के नोबल थे, क्लर्गी थे, उन सभी लोगों को उसने पकड़कर जेल में डाल दिया, फांसी दे दिया, गुलेटिन पर चढ़ा दिया, यातनाएं दी गई, बहुत चीज किया गया रोबेस्पियर द्वारा। तो इस वजह से ये जो पूरा पीरियड है ये इसको reign of terror कहा जाता है। और ये ऐसा ही नहीं कि लोगों के साथ बुरा बर्ताव हुआ था, लोगों का जो डेली जीवन था, डेली लाइफ था, उसमें भी काफी ज्यादा रोबेस्पियर ने दखल दिया था, काफी ज्यादा उसमें उसने चेंजेस कर दिए थे। इस वजह से भी इसको reign of terror कहा जाता है। तो आइए अब हम उन चेंजेस को देख लेते हैं जो कि लोगों के डेली लाइफ में किए गए थे। सबसे पहला तो ये हो गया कि जो ये सरकार थी, रोबेस्पियर की सरकार, जैकोबिन की सरकार थी, उसने मैक्सिमम सीलिंग लगा दिया वेजेस पर और प्राइसेस पर, यानी कि आप किसी भी चीज का प्राइस अपने से तय नहीं कर सकते हैं। सरकार ने मैक्सिमम प्राइस तय कर दिया और इसके साथ ही मैक्सिमम वेज भी तय कर दिया, मैक्सिमम वेतन भी तय कर दिया। और इसके साथ ही जो मीट और ब्रेड था, यानी खाने की जो चीजें थी, उसका रेशनिंग कर दिया गया। रेशनिंग करने का मतलब यह है कि इसको सरकार डिस्ट्रीब्यूट करेगी, जो फ्री मार्केट है कि आप कहीं भी जाकर खरीद सकते हैं, कहीं भी बेच सकते हैं, इस तरीके का व्यवस्था को खत्म कर दिया। सरकार सिर्फ इनको बांटेगी, बेचेगी, जो भी करेगी। और इसके अलावा जितने भी किसान थे बाहरी, यानी जो पेरिस के बाहर जो देहाती इलाकों में किसान थे, उनको ये फोर्स किया जाता था कि आप जो अपने ग्रेन्स उगा रहे हैं उनको आप शहरों में लाकर बेचिए गवर्नमेंट द्वारा तय किए गए प्राइसेस पर, यानी कि आप किसी को भी नहीं बेच सकते हैं, अपनी मर्जी से नहीं बेच सकते हैं, आप अपने मन के प्राइसेस पर भी नहीं बेच सकते हैं। आपको शहर में लाना है और सरकार ने जितना दाम तय किया है उतने ही दाम पर आपको बेचना है। और इसी तरीके से जो वाइट फ्लोर था, यानी जो महंगा आटा हुआ करता था, उसको यूज को बैन कर दिया गया, यानी आप महंगे आटे को यूज नहीं कर सकते, बल्कि आपको एक इक्वालिटी ब्रेड दे दी गई, यानी सभी लोग जो हैं वो बराबर का खाना खाएंगे, किसी को भी स्पेशल खाना या फिर महंगा खाना खाने का इजाजत नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा जब बातचीत की बात आई तो इस सरकार ने बातचीत पर भी जोर दिया कि कहा कि आप जो पुराने व्यवस्था को था बातचीत का, जिसमें कि मैडम या फिर मोन्सो कहा जाता था, उसको चेंज करके अब सितोएन और सितोइन कर दिया गया कि अगर आप किसी मेल को एड्रेस कर रहे हैं तो सितोएन कहेंगे और फीमेल को एड्रेस कर रहे हैं तो सितोइन कहेंगे। तो इसका सिंपली मतलब होता है नागरिक, नागरिक हम कह सकते हैं हिंदी में। और इसके बाद जो चर्चेस थे, यानी जो धर्म था, उस पर भी काफी प्रहार किया गया। चर्चेस को शट डाउन कर दिया गया, बंद कर दिया गया और उनके जो बिल्डिंग्स थे उनको ऑफिस या फिर बैराक के रूप में यूज किया जाने लगा। और ये इतना ज्यादा कड़ाई इस पूरे माहौल में कर कर रखा गया था कि जो इस जैकोबिन क्लब के समर्थक थे या फिर मेंबर थे वो भी काफी ज्यादा इससे नाखुश थे और वो भी चाह रहे थे कि, कि ये जो पूरा प्रोसेस है इसमें काफी ढील दी जाए, इसमें छूट दी जाए। और इसके बाद फाइनली 1794 में जो रोबेस्पियर था उसको कन्विक्ट कर दिया गया कोर्ट द्वारा, यानी दोषी पाया गया। और उसके बाद अगले ही अगले ही दिन उसको फांसी पर चढ़ा दिया, फांसी बोल रहा हूं, गुलेटिन पर चढ़ा दिया गया, उसको काट दिया गया। तो इसके बाद यहां पर नेक्स्ट टॉपिक हमारे सामने आता है डायरेक्टरी रूल्स फ्रांस, यानी कि ये जो पूरा प्रोसेस हुआ और हमने देखा कि जो रोबेस्पियर था या फिर जैकोबिन सरकार थी उसमें रोबेस्पियर का क्या हाल हुआ। उसके बाद यानी रोबेस्पियर के जाने के बाद, जैकोबिन गवर्नमेंट के जाने के बाद फ्रांस में डायरेक्टरी द्वारा रूल किया गया। इसको हम अब देख लेते हैं। तो देखिए, जैसा कि हमने पहले देखा है कि जो जैकोबिन क्लब था या फिर जो जैकोबिन की जो पूरा पूरी विचारधारा थी वो गरीबों के समर्थन में थी, गरीबों की विचारधारा थी। लेकिन जब जैकोबिन गवर्नमेंट गिर गई, यानी कि रोबेस्पियर का खात्मा हो गया, उसको मौत के घाट उतार दिया गया, तो उसके बाद जो अमीर मिडिल क्लास का तबका था उसने ताकत को अपने हाथ में ले लिया, उसने ताकत पर कब्जा कर लिया गया, कर लिया। और इस पूरे प्रोसेस के बाद यानी reign of terror के खत्म होने के बाद नए कॉन्स्टिट्यूशन को इंट्रोड्यूस किया गया। और नए कॉन्स्टिट्यूशन में को जब इंट्रोड्यूस किया गया तो जो वोटिंग पावर दिया गया था गरीबों को इस समय में, यानी यहां पर जब ये रिवॉल्यूशन हुआ था, राजा के खिलाफ रिवॉल्यूशन था, उसके बाद गरीबों को जैसे इलेक्शन में पावर दिया गया था, उस पावर को फिर से छीन लिया गया, यानी गरीब अब फिर से वोट नहीं दे सकते थे, जिनके जो टैक्स नहीं देते थे वो अब वोट नहीं दे सकते थे। और इसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन जो था उसने दो लेजिस्लेटिव काउंसिल का सिस्टम लाया और इसके साथ ही जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थी वो फिर अपॉइंट करती थी एक डायरेक्टरी जो कि एग्जीक्यूटिव हुआ करता था पांच लोगों का, यानी एक प्रधानमंत्री या फिर एक राष्ट्रपति की जगह अब पांच लोग बैठते थे और पांच लोग मिलकर सरकार का डिसीजन लेते थे, सरकार के फैसले लेते थे। और देखिए जो डायरेक्टरी थी वो अपनी बात मनवाने के लिए या फिर अपने डिसीजन मनवाने के लिए हमेशा लेजिस्लेटिव काउंसिल से झगड़ा करते रहती थी कि नहीं तुम मेरी बात मानो, तुम मेरी बात मानो। और उसके बाद लेजिस्लेटिव काउंसिल उसको धमकी देता था कि हम तुमको बर्खास्त कर देंगे, हमने तुमको नियुक्त किया इस तरीके से।
और देखिए जो ये जो पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी क्रिएट हुआ डायरेक्टरी के रूल की वजह से और इनके झगड़े की वजह से, उसकी वजह से जो नेपोलियन था, जो कि एक मिलिट्री डिक्टेटर था, उसका राइज काफी आसान हो गया। वो आसानी से ताकत उस, उसने अर्जित कर लिया और आसानी से इस सरकार को उसने पलट दिया। और देखिए यहाँ तक तो हमने देखा डायरेक्टरी का रूल देखा या फिर reign of terror देखा या फिर नॉर्मल ये पूरा प्रोसेस देखा जहाँ पर काफी रिवॉल्यूशन हुआ, सरकार के प्रति विद्रोह हुए या फिर विचारधारा के बीच में लड़ाई हुआ। लेकिन इन सभी चीजों के बावजूद ये जो पूरा प्रोसेस था या फिर इसके बाद जितने भी प्रोसेस हुए फ्रांस में या फिर यूरोप में या फिर पूरे वर्ल्ड में हम कह सकते हैं इस, आ, इस तरीके के जो प्रोसेस हुए, उसमें ये जो आइडियोलॉजी था फ्रीडम का या फिर इक्वालिटी का या फिर फ्रेटर्निटी का, ये जो पूरा आइडियोलॉजी था इसने पॉलिटिकल मूवमेंट्स को काफी इंस्पायर किया। यानी कि सब चीज खत्म हो गया, लेकिन ये जो चीजें थी, जो भी लोग, जो भी व्यक्ति मूवमेंट करने जाता था या फिर सरकार का विरोध करने जाता था, किसी का भी विरोध करने जाता था, तो वो इस विचारधारा को लेकर जरूर जाता था, फ्रीडम को लेकर, आजादी को लेकर, या फिर इक्वालिटी, इक्वालिटी बिफोर लॉ, या फिर फ्रेटर्निटी, भाईचारे, इन सभी चीजों को लेकर जाता था। और इसी से बहुत सारे अलग-अलग नए विचार जन्मे, जैसे कि सेक्युलरिज्म हो गया या फिर इक्वालिटी बिफोर लॉ, इस तरीके से बहुत सारे विचारधारा आए सामने। तो ये जो पूरा प्रोसेस था french revolution का, आ, हमारे 1791 के बाद, उसको हमने यहाँ पर देख लिया। इसके बाद आगे इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ और चीज़ें हम देखेंगे। तो देखिए इस वीडियो से पहले जो हमने वीडियो किया है उसमें हमने देख लिया कि french revolution का बैकग्राउंड क्या था, french revolution की शुरुआत क्या कैसे हुई और 1791 के कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशन के बनने के बाद फ्रांस में क्या इवेंट हुए। और इस वीडियो में अब हम देखने वाले हैं कि जो french revolution हुआ उसमें जो महिलाएँ थी उनका क्या योगदान था, उनके लाइफ पर french revolution का क्या असर पड़ा। और इसके साथ ही हम देखेंगे कि जो french revolution हुआ उसका जो फ्रेंच कॉलोनीज थी उस पर क्या असर पड़ा और इसके साथ ही जो फ्रांस के लोग थे उनके डेली लाइफ पर क्या असर पड़ा। तो आइए सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं फ्रांस की जो लेडीज थी, फ्रांस की जो वुमेन थी, उनके लाइफ के साथ, यानी कि उनका क्या योगदान था french revolution में। तो देखिए जो french revolution हुआ उसमें शुरुआत से ही महिलाओं ने काफी ज्यादा बढ़ चढ़कर योगदान दिया था, काफी ज्यादा बढ़ चढ़कर उन्होंने पार्टिसिपेशन किया था, चाहे वो कोई भी इवेंट हो उसमें महिलाएँ जो थी वो काफी ज्यादा आगे थी, यानी जितना मर्द पार्टिसिपेशन ले रहे थे उतना ही महिलाएँ भी पार्टिसिपेशन ले रही थी। और महिलाओं का ये विश्वास था या फिर महिलाओं का ये मानना था कि अगर वो इस तरीके से पार्टिसिपेशन लेती हैं और इस तरीके से वो एक्टिव होती हैं इस पूरे रिवॉल्यूशन में, तो आने वाली जो सरकार होगी वो उनके लाइफ को सुधारने के लिए कुछ कदम उठाएगी, कुछ करेगी और जो उनकी परेशानियाँ हैं उनको दूर करने की कोशिश करेगी। तो आइए सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि आखिर ऐसी क्या परेशानियाँ थी जिनको फ्रांस की महिलाएँ दूर करना चाहती थी। तो देखिए सबसे बड़ी परेशानी तो ये थी कि जो थर्ड स्टेट की महिलाएँ थी वो जॉब क्या करती थी, काम क्या करती थी अपने परिवार के इनकम को बढ़ाने के लिए या फिर परिवार, परिवार के इनकम में एडिशन करने के लिए। लेकिन वो जो काम करती थी उस काम के लिए जो उनको वेजेस मिलते थे, जो उनको सैलरी मिलती थी, जो उनको वेतन मिलता था, वो मर्दों के मुकाबले काफ़ी कम होता था। यानी सेम काम अगर एक मर्द करता है, एक लेडी करती है, तो उनके बीच में जो सैलरी का अंतर है वो काफ़ी ज़्यादा होता था। और वो जनरली काम क्या करती, जो लेडीज़ थी वो जनरली काम क्या करती थी, सब्जी बेचने का या फिर कहीं पर फूल बेचने का या फिर किसी के घर में नौकरानी का काम करना, तो इस तरीके के काम करती थी। इसके साथ ही जो महिलाएँ थी वो उनको इन काम करने के अलावा अपने घर का भी ख्याल रखना होता था, यानी घर में खाना बनाना, बच्चों का ख्याल रखना, परिवार का ख्याल रखना, इस तरीके के काम को करना पड़ता था। लेकिन इसके साथ ही महिलाओं को किसी भी तरीके की आज़ादी नहीं मिलती थी, पॉलिटिकल राइट नहीं मिलता था। जैसे महिलाओं को एजुकेशन लेने का अधिकार नहीं था, वो किसी भी तरीके का जॉब ट्रेनिंग नहीं ले सकती थी, या फिर वो कोई बिजनेस नहीं खोल सकती थी, आर्टिस्ट नहीं बन सकती थी। इस तरीके के बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस महिलाओं पर लगाए गए थे। तो इन सभी चीज़ों से परेशान होकर जो थर्ड स्टेट की महिलाएँ थी वो रिवॉल्यूशन में पार्टिसिपेट कर रही थी। लेकिन अगर हम जो नोबल क्लास था उसकी अगर हम बात करें तो उसकी महिलाएँ भी ऐसा नहीं था कि बहुत खुश थी, उनको बहुत सारी सुविधाएँ मिल रही थी। जो क्लर्गी क्लास की, मेरा मतलब है जो नो, नोबल क्लास की जो महिलाएँ थी वो जॉब ट्रेनिंग तो ले सकती थी, वो कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ती थी, यानी उनको एजुकेशन मिलता था, लेकिन उनको बहुत ही जल्दी शादी कर दिया जाता था अरेंज मैरिज के जरिए, जहां पर उनकी आज़ादी आकर ख़त्म हो जाती थी, उनको फिर कोई आज़ादी नहीं मिलता था। तो इस चीज तरीके की चीज़ों से परेशान होकर जो महिलाएं थी वो रिवॉल्यूशन में पार्टिसिपेट कर रही थी। और रिवॉल्यूशन के दौरान बहुत बड़ी संख्या में फ्रांस में पॉलिटिकल क्लब्स बने, यानी महिलाओं के पॉलिटिकल क्लब्स बने। महिलाओं ने अपने पॉलिटिकल क्लब्स बनाए ताकि वो अपनी बातों को डिस्कस कर सकें, अपने परेशानियों को डिस्कस कर सकें, या फिर जो पॉलिटिकल इवेंट हो रहे हैं फ्रांस में उसके ऊपर डिस्कस कर सकें। और इसके अलावा बहुत सारी जो लेडीज थी वो न्यूज़पेपर प्रिंट किया करती थी, न्यूज़पेपर के जरिए अपनी बातों को रखती थी, न्यूज़पेपर के जरिए अपनी बातों को सामने रखती थी। और जितने भी पॉलिटिकल क्लब्स थे, करीब 60 की संख्या में फ्रांस में उस समय पॉलिटिकल क्लब्स थे, उसमें से सबसे पॉपुलर था society of revolutionary and republican women. तो इनका ये डिमांड था कि जो पॉलिटिकल राइट है वो महिलाओं को इक्वल मिले। इसका मतलब ये हुआ कि जो पॉलिटिकल राइट मर्दों को दिया गया है, वोटिंग देने का अधिकार दिया गया है, चुनाव लड़ने का अधिकार दिया गया है, या फिर पॉलिटिकल ऑफिस होल्ड करने का अधिकार दिया गया है, तो ये सभी अधिकार महिलाओं को भी मिले। जब 1791 में जो कॉन्स्टिट्यूशन आया उसमें महिलाओं को पैसिव सिटीजन डिक्लेयर कर दिया गया, यानी वो चुनाव नहीं लड़ सकती है, वो वोट नहीं दे सकती है, इस तरीके के अधिकार उनसे छीन लिए गए। तो इसके बाद जितने भी पॉलिटिकल क्लब्स थे वो काफ़ी एक्टिव हुए और वो उनका ये डिमांड था या फिर वो प्रोटेस्ट कर रहे थे कि उनको ये पॉलिटिकल जो राइट्स हैं जो कि मर्दों को दिए गए हैं पॉलिटिकल ऑफिस होल्ड करने का, चुनाव लड़ने का, वोट देने का, ये सभी अधिकार महिलाओं को भी दिए जाए।
तो ये उनका मेन डिमांड था, इसके लिए वो लगातार लड़ रही थी या फिर इसके लिए लगातार वो काम कर रही थी। तो देखिए जब रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट आया तो देखिए रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट का सिंपल मतलब होता है कि जो फ्रांस में revolution हुआ 1791 के बाद जो गवर्नमेंट बना, 1789 से ही हम बात करते हैं क्योंकि 1791 में कॉन्स्टिट्यूशन आया था, उसके बाद लीगली गवर्नमेंट बना था, लेकिन 1789 से ही गवर्नमेंट काम कर रही थी। 1789 से 1804 तक यानी नेपोलियन के आने तक जो गवर्नमेंट चला था उसको हम रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट एक मोटा मोटी कहते हैं। तो रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट जो आए उन्होंने बहुत सारे ऐसे कानून बनाए ताकि जो महिलाओं की स्थिति है उसको सुधारा जा सके, उसको बेहतर बनाया जा सके। जैसे एजुकेशन को कंपलसरी कर दिया गया, यानी जितनी भी महिलाएँ हैं, जितनी भी लड़कियाँ हैं, जितनी भी लेडीज हैं, वुमेन्स हैं, उनको एजुकेशन लेना कंपलसरी हो गया। और इसके साथ ही डाइवोर्स का प्रोविजन लाया गया, यानी पहले ऐसा होता था कि महिलाओं के पास ये अधिकार नहीं था कि वो डाइवोर्स ले सकती हैं, तलाक लेकर किसी से अलग हो सकती हैं। अब मैरिज को एक ऑप्शनल चीज बना दिया गया था, ऑप्शनल सही वर्ड नहीं होगा, एक स्वेच्छा से चीज बना दिया गया था। यानी दो लोगों का अगर शादी करने का मन है तभी वो शादी करेंगे, यानी किसी लड़की का शादी करने का मन है तभी वो शादी करेगी, उसके माँ बाप कोई भी उसको फोर्स नहीं कर सकता है शादी करने के लिए। मन होगा तो शादी करेगी, नहीं मन होगा शादी नहीं करेगी। और उसको जब मन करेगा वो डाइवोर्स ले सकती है, डाइवोर्स लेकर वो अपने पति से अलग हो सकती है, उसको किसी भी तरीके का रोक टोक नहीं होगा। इसके साथ ही हमने ये डिस्कस कर लिया कि marriage and divorce were made choice. इसके साथ ही जो महिलाएँ थी, जो वुमेन थी, वो अब आर्टिस्ट भी बन सकती थी, स्मॉल बिजनेसेस भी चला सकती थी। तो इस तरीके से जो रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट आया उसने बहुत सारे ऐसे स्टेप्स लिए, बहुत सारे ऐसे डिसीजंस लिए ताकि जो महिलाएँ हैं उनकी जो परेशानियाँ हैं उसको कम किया जा सके। लेकिन इसके बावजूद भी जो उनका मेन डिमांड था पॉलिटिकल राइट को लेकर कि उनको वोटिंग का अधिकार मिले, ये उनको अभी तक नहीं दिया गया था और आगे भी बहुत सालों तक नहीं मिला था। तो ये इस चीज के ऊपर यानी पॉलिटिकल राइट के ऊपर आगे भी उनका जो प्रोटेस्ट था या फिर उनका जो विरोध था या फिर उनका जो डिमांड था वो लगातार आगे चलता रहा और उनका ये डिमांड बना रहा कि हमको पॉलिटिकल राइट मिलना चाहिए जैसा कि मर्दों को दिया गया है, जैसा कि मर्दों को पॉलिटिकल राइट प्राप्त है वोट देने का और भी चीज़ों का। और इसके बाद अगर हम reign of terror की बात करें तो reign of terror terror के दौरान यानी जैकोबिन गवर्नमेंट के दौरान जो महिलाओं का जो पॉलिटिकल क्लब था उनको बंद कर दिया गया, इनके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए गए, इन क्लब्स के एक्टिविस्ट लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया और बहुत बड़ी संख्या में महिलाओं की हत्या भी कर दी गई, मार भी डाला गया इन पॉलिटिकल क्लब्स के एक्टिविस्ट को।
तो इस तरीके से पूरा इवेंट हुआ। इसके बाद भी बहुत सारी चीज़ें हुई, बहुत लगातार प्रोटेस्ट चलता रहा, लेकिन अगले करीब दो डिकेड तक यानी अगले 200 सालों तक महिलाओं का प्रोटेस्ट चलता रहा यूरोप में या फिर फ्रांस में कि उनको बराबर पॉलिटिकल अधिकार मिले, वेजेस बराबर मिले यानी वेतन बराबर मिले और भी चीज़ों को लेकर। और अंत में जाकर 1946 में जाकर फ्रांस में महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला। यानी कहाँ हम 1789 की बात कर रहे हैं और कहाँ हम हम 1946 में पहुंच गए। तो इतने लंबे समय के बाद महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला फ्रांस में। तो ये तो हमने देख लिया महिलाओं को कि जो वुमेन थी उस उसका किस तरीके से योगदान था फ्रांस के रिवॉल्यूशन में और उसके लाइफ पर क्या इंपैक्ट पड़ा। इसके बाद अब हम बात करते हैं स्लेवरी के ऊपर या फिर जो स्लेवरी का पूरा सिस्टम था फ्रांस की कॉलोनीज में या फिर आपको फ्रांस में, उसके ऊपर बात करते हैं। तो देखिए जो फ्रांस था वो एक तरीके का ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड में इन्वॉल्व था, यानी स्लेव ट्रेड काफी इंपॉर्टेंट बिजनेस था फ्रांस में उस समय में। सेवनटीन सेंचुरी ही से, से ही स्लेव ट्रेड शुरू हो चुका था और सेवनटीन एटी नाइन के आसपास आते आते ये काफी इंपॉर्टेंट बिजनेस फ्रांस में हो चुका था। और ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड क्या होता है ये मैं आपको समझा देता हूं। तो देखिए जो कैरेबियन आइलैंड्स हैं वहां पर से फ्रांस इंपोर्ट करता था काफी सारे सामान, जैसे टोबैको हो गया, टी हो गया, कॉफी हो गया और भी बहुत सारी चीजें जो कि फ्रांस को जरूरत थी या फिर यूरोप में फ्रांस बेचा करता था। और इसके लिए वहां पर बहुत बड़ी संख्या में प्लांटेशन लगे हुए थे, जो कि आपके कैरिबियन आइलैंड थे वहां पर बहुत सारे प्लांटेशन लगे हुए थे। लेकिन वहां पर काम करने के लिए लेबर की कमी थी, वहां पर काम करने के लिए लोग मौजूद नहीं थे। और यूरोप के लोग या फिर फ्रांस के लोग वहां पर वैसे कंडीशन में जाकर काम करने के लिए तैयार नहीं थे, वहां पर वो जाना नहीं चाहते थे। तो वहां पर एक तरीके से परेशानी आ रही थी, लेबर शॉर्टेज की वजह से वहां पर प्रोडक्शन कम हो रहा था और उसकी वजह से फ्रांस को सप्लाई नहीं मिलने पा रहा था। तो इस वजह से फ्रांस के लोगों ने या फिर फ्रांस के व्यापारियों ने एक दिमाग लगाया कि वो जाते थे अफ्रीका, अफ्रीका से स्लेव्स को खरीदते थे, उनको जो जहाज होता उसमें पैक करते थे और फिर उनको जाकर कैरिबियन आइलैंड्स में जाकर जो प्लांटेशन के ओनर्स होते थे उनको जाकर बेच दिया करते थे। तो इस तरीके से जो वहां पर लेबर्स की कमी थी उसको भी पूरा कर लिया जाता था और वहां पर उनको सामान भी आसानी से मिल जाता था, उसको वो खरीद कर ले भी आते थे। तो इस तरीके से एक ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड बना हुआ था, यानी फ्रांस, अफ्रीका और कैरिबियन आइलैंड्स के बीच में एक तरीके का ट्रायंगल ट्रायंगल बना हुआ था। तो देखिए जो जैकोबिन गवर्नमेंट आई, जैकोबिन गवर्नमेंट ने फ्रेंच कॉलोनीज से पहली बार स्लेवरी को खत्म किया था। लेकिन इसके पहले भी कई बार बात चल रहा था कि स्लेवरी को खत्म करना चाहिए, ये अच्छी चीज नहीं है, इसको खत्म करना चाहिए। लेकिन जो स्लेव ट्रेड था वो फ्रांस में इतना बड़ा बिजनेस था कि कोई भी जो बिजनेस ओनर्स थे, ये स्लेवरी का बिजनेस ओनर, उनसे पंगा नहीं लेना चाहता था, वो नाराज उनको नहीं करना चाहता था कोई भी, इसलिए किसी ने भी पहले जो ये स्लेवरी का बिजनेस था उस पर हाथ नहीं डाला, कुछ भी नहीं किया। लेकिन जब जैकोबिन गवर्नमेंट आई उसने स्लेवरी को खत्म कर दिया, स्लेवरी को हटा दिया फ्रेंच कॉलोनीज से और वहां पर सारे स्लेव्स को फ्री कर दिया गया। लेकिन ये जो डिसीजन था ये ज्यादा दिन नहीं चला, सिर्फ 10 साल चला, क्योंकि जब नेपोलियन वापस आया तो नेपोलियन ने फिर से स्लेवरी को इंट्रोड्यूस कर दिया, स्लेवरी को फिर से लागू कर दिया और इसके बाद फाइनली 1848 में जाकर स्लेवरी को खत्म किया गया था फ्रेंच कॉलोनीज से। तो ये तो हमने देख लिया स्लेवरी के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि जो फ्रांस के लोग थे उनके डेली लाइफ पर या फिर दैनिक जीवन पर french revolution का क्या असर पड़ा। तो देखिए, अगर हम डेली लाइफ को देखें तो french revolution का फ्रेंच लोगों पर बहुत ही ज्यादा असर पड़ा, क्योंकि देखिए जो पहले जो समाज था, यानी french revolution के पहले जो समाज था और french revolution के बाद जो समाज बना उसमें काफी ज्यादा अंतर हो गया। और अंतर का सबसे बड़ा रीजन था सेंसरशिप। तो देखिए सेंसरशिप क्या होता है आप जानते होंगे, नहीं जानते तो मैं शॉर्ट में समझा देता हूं कि आप अगर कोई भी न्यूज़पेपर छापते हैं तो सरकार आपके न्यूज़पेपर को पढ़ेगी कि आपका न्यूज़पेपर सही है या नहीं है, सरकार का कोई विरोध करता है या नहीं है। अगर उसको अच्छा लगता है कि आप सरकार के पक्ष में बात कर रहे हैं तो वो न्यूज़पेपर को छपने देगी, और अगर आप सरकार के विरोध में कोई बात लिखते हैं तो वो सरकार उसको फाड़ देगी, उसको खत्म कर देगी, आप उसको नहीं छाप सकते हैं। ये सिंपल सेंसरशिप होता है। यानी कि जब 1789 से पहले राजा का शासन हुआ करता था फ्रांस में तो वहां पर सेंसरशिप चलता था। आप अगर कोई न्यूज़पेपर बनाते हैं तो राजा के लोग उस न्यूज़पेपर को चेक करेंगे, पढ़ेंगे, उनको सही लगेगा तभी आप न्यूज़पेपर को छाप सकते हैं, नहीं तो फिर आप नहीं छाप सकते हैं। इसी तरीके से आप कोई भी प्ले नहीं लिख सकते हैं, कोई भी किताब नहीं लिख सकते हैं, कोई भी पोएम नहीं लिख सकते हैं, कुछ भी नहीं लिख सकते हैं, सभी चीज़ों पर सेंसरशिप लगता था। लेकिन जब 1791 में कॉन्स्टिट्यूशन लाया गया तो उस कॉन्स्टिट्यूशन में फ्रीडम ऑफ प्रेस या फिर फ्रीडम ऑफ स्पीच का एक प्रावधान रखा गया, जिसके वजह से लोग जो थे वो अब आसानी से अपनी बातों को रख सकते थे। कोई भी व्यक्ति जाकर न्यूज़पेपर छाप सकता था, कोई भी व्यक्ति जाकर न्यू किताब लिख सकता था, कोई भी प्ले लिख सकता था, कोई भी पोएम लिख सकता था। तो इस वजह से जो लोग थे वो अब आसानी से अपनी बातों को, अपनी पॉइंट ऑफ व्यू को लोगों के सामने रख सकते थे, अपनी बातों को रख सकते थे। तो इसका असर ये हुआ कि जो अलग-अलग विचारधारा के लोग थे या फिर अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू रखने वाले लोग थे, वो अपनी बातों को न्यूज़पेपर के जरिए, किताबों के जरिए, प्ले के जरिए लोगों के सामने रखते थे और लोगों को अपनी बात समझाने की कोशिश करते थे। यानी कि पहले ऐसा होता था कि सरकार के जो पक्ष में बात कर रहा है सिर्फ वही न्यूज़ चलता था, लेकिन अब यह होता था कि लोग जो थे वो हर एक इवेंट का अपने पॉइंट ऑफ व्यू से न्यूज़ छाप सकते थे, न्यूज़ लिख सकते थे। तो इस तरीके से जो लोग थे जो कि अलग-अलग विचारधारा के थे या फिर अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू के लोग थे, वो लोगों को अपनी बातों से कन्विंस करने की कोशिश करते थे, अपने पक्ष में करने की कोशिश करते थे। और इसके साथ ही लोग जो थे वो आसानी से अब पॉलिटिकल, इकोनॉमिक किसी भी तरीके के टॉपिक को डिस्कस कर सकते थे, उन पर किसी भी तरीके का अब कोई रोक टोक नहीं था। और ये बहुत बड़ा चेंज इसलिए था क्योंकि इसके ज़रिए लोग बहुत सारे नए फॉर्म्स आए, बहुत सारी नई चीज़ें आई लोगों के सामने, लोगों को एक नया तरीका मिल गया आपस में डिस्कस करने का, बात करने का, नई नई चीज़ें उनको सुनने को, देखने को मिल रही थी। तो इसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं और इस चैप्टर का एंड देखते हैं। छोटा सा एंड यहाँ पर बताया गया है कंक्लूजन में इस किताब किताब में। तो यहाँ पर सिंपली कहा गया कि 1804 में नेपोलियन जो था उसने खुद को एम्परर घोषित कर दिया फ्रांस का, और इस तरीके से जो french revolution पूरा हुआ ये खत्म हुआ। तो जब एम्परर बन गया नेपोलियन तो उसने बहुत बड़ी संख्या में पड़ोसी देशों पर कब्जा किया, बहुत बड़े इलाके पर कब्जा कर दी, कर लिया और वहां पर अपने फैमिली मेंबर्स को रूलर के रूप में यानी राजा रानी के रूप में स्थापित कर दिया। और उसके उसने यानी जो फ्रांस का जो एम्परर बना नेपोलियन, उसने बहुत सारे नए रिफॉर्म्स लाए, मॉडर्न रिफॉर्म्स लाए जो कि काफ़ी अच्छे थे और उसका असर भी काफ़ी अच्छा हुआ आगे के सालों में। और इसके साथ ही जो शुरुआत में जब वो निकला था सभी इलाकों पर कब्जा करने के लिए, तो उसको लोगों का बहुत ज़्यादा समर्थन मिल रहा था, लोग उसको बहुत ही अच्छा समझ रहे थे। लेकिन जब बहुत समय बीत गया, लोगों का जबरन भर्ती होने लगा आर्मी में, तो इसकी वजह से लोग जो थे वो काफ़ी नाराज़ हो गए, वो नेपोलियन के खिलाफ हो गए। और इसके बाद जब वाटरलू में हार गया नेपोलियन, तो उसके बाद उसकी भी कहानी खत्म हो गई। उसके बाद क्या हुआ उसको हम आगे क्लास टेंथ में डिस्कस करेंगे। तो इस तरीके से हमारा ये जो चैप्टर है french revolution, ये खत्म होता है। तो मिलते हैं आपसे हम किसी और चैप्टर के साथ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।